हाँ जी, गुड मॉर्निंग सर। एक दिन डिले हो गया mutual fund. Yes, part two है। पार्ट टू में वैसे तो कल ही अपलोड हो जाना चाहिए था, पर कुछ वजह थी जिसकी वजह से एक दिन डिले हो गया, पर ठीक है, रिजर्व डे था हमारे पास। आज शाम को लाइव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो गए, और किसका होगा सर लाइव जो होगा वो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का होगा, क्योंकि जो आरटीपी आया है और आरटीपी में जो एमसीक्यूज दे रखे, मैं 2024 के बच्चों की बात कर रहा हूँ, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए हुए हैं उससे अंदाजा ये लगा सकते हैं कि जो क्वेश्चंस आएंगे वो केस बेस्ड स्टडी हो सकते हैं। खैर ये मैं रिवीजन में क्यों करवाऊं, शाम को मिलते हैं लाइव में, मैं डिस्कस करूंगा कि मेरा अनुमान है कि क्या हो सकता है। ओके सर, तो सर म्यूचुअल फंड चल रहा था, यस, और शायद हमने रिटर्न कैलकुलेशन किया था पिछली क्लास में। अब कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं, एक क्लास म्यूचुअल फंड में ऐसी जिसका बोर्ड नोट्स मेरे पास नहीं था, तो हो सकता वो आपके पीडीएफ में, जो यूट्यूब वाले बच्चे हैं आपके पीडीएफ में ना हो, पर जो मेरी बुक और मेरी कॉपी से मैंने जो लिखवा रखा है उससे कर रहे हैं, तो वो बस कॉपी खोल लीजिए, बाकी सब आपको है। It means मैंने यहाँ स्क्रीनशॉट ले लिया है एक क्लास का, जिसके क्वेश्चंस आपको थोड़े से कम दिखेंगे, पर ठीक है आप मैनेज कर लोगे। और आज जो कर रहे हैं हम सेकंड पार्ट, हर एक क्वेश्चन हमको ऐसा लगेगा यार ये एलडीआर होना चाहिए, और वाकई वो एलडीआर है, मतलब बेहतरीन क्वेश्चन करने, बेहतरीन। सर ये क्वेश्चन हमारी जो आपने बुक दिया है हमको वो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पेज नंबर ट्वेंटी फोर। अच्छा सर ठीक है, और सर क्या ये एग्जाम का क्वेश्चन है? यस। और पॉइंट नंबर सिक्स और सेवन में आप जब मैं पढ़ा रहा था तो आप बहुत बुरी तरह से फंस गए, और अच्छा भी पॉइंट है सर। इसका एक डिटेल वीडियो आप यूट्यूब में, यूट्यूब वाले बच्चे बोल रहे होंगे सर इसका एक डिटेल वीडियो यूट्यूब में अपलोड कर सकते हो क्या? यस मैं कर दूंगा, ठीक है, ओके। तो समझ तो ले पहले कि क्या था। रिवीजन वालों को तो करवाओ सर, जो आपसे क्लास ले चुके हैं उनको तो मैं रिवीजन करवाऊंगा। क्वेश्चन सेम था जो पिछला क्वेश्चन किया था पिछली क्लास में, आपने एक क्वेश्चन तो ये वाला बनाया होगा। सर ये एलडीआर में डालोगे कि पक्का एलडीआर में डालूंगा, ये है ही क्वेश्चन इतना अच्छा, एल आर, ठीक है। और क्या सर ये जो है ये एक घंटे में खत्म हो जाएगा? मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है एक घंटे से ज्यादा लग सकता है, एक घंटे में तो नहीं होने वाला, लगेगा दो घंटा तो लग जाने दो। सब कुछ करवा दो सर, सब कुछ करवा दो, ऐसा ना रह जाए कि यार ये छुड़वा दिया, रिवीजन में छुड़वा दिया सर ने। ठीक है, स्पीड से चलेंगे पर करेंगे सब कुछ।
तो सर ये एग्जाम का क्वेश्चन नहीं है, सेम क्वेश्चन है और कुछ नहीं है। एनुअलाइज यील्ड दिया, एनएवी दिया, एक्चुअल में और एक साल में 365 दिन मांग रहा है। उनका ये कहना है कि सर डॉक्यूमेंट हमारा मिसप्लेस हो गया, तो बताइए हमने कितने दिन के लिए होल्ड किया। पिछले क्वेश्चन में भी ऐसे ही हमने निकाला था। सर ये क्या आ गया, ये आ गया कि कितने दिनों के लिए होल्ड किया गया था। सर ये कहाँ से आएगा, मांगा है भाई, वो निकालोगे, उस पर मैं बात नहीं करूंगा। ओके, होल्डिंग पीरियड आ गया है और हमने इसमें होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी निकाला था। यस सर, रिटर्न भी निकाला था, इस पर मैं बात नहीं करूंगा, ये आप निकाल लीजिए। अगर इसको भी मैं वापस करवाऊं तो क्या मतलब। ओके, और सर आपने डेट भी निकाल लिया होगा क्या? निकाल लिया होगा, वो बात नहीं है। एक्चुअल में क्या कह रहा हूं, अब ध्यान से देखो, ध्यान से, ध्यान से। सर म्यूचुअल फंड ए में अगर हम पैसा लगाते हैं 300 दिनों के लिए, 300 डेज के लिए, तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न है 8% पर एनुअलाइज रिटर्न है 9.733%। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लगाते नहीं, लगाया है। तो म्यूचुअल फंड बी में हमने 124 दिनों के लिए पैसा लगाया है, तो हमें प्रॉफिट नहीं हुआ, हमें लॉस हुआ है 3.8% का। और अगर आप एनुअलाइज 124 दिनों का लॉस है, अगर आप कहते हो 365 दिन का लॉस, तो ये दिख रहा है। सर ये कहाँ से निकल रहा है वो आप निकाल लोगे। ठीक ऐसे ही म्यूचुअल फंड सी का है। ठीक है सर, अब बात ये है, अगर मुझसे कोई पूछे कि यार अगर आपको अभी डिसीजन लेना है, किसी म्यूचुअल फंड से हटना है, किसी म्यूचुअल फंड में पैसा लगाना है, तो कौन सा ज्यादा अच्छा है, तो इसको होल्डिंग पीरियड रिटर्न को देखकर तो आप कहोगे कि यार ये तो लॉस वाला है, यहां से तो मैं इस म्यूचुअल फंड को बेच दूंगा, कोई मतलब नहीं है लॉस में चलने से। लेकिन मैं अगर कहूं सर ए और सी में पैसा लगाइए, क्योंकि दोनों से तो एक जैसा है बेटे, ये 8% भी होल्डिंग पीरियड रिटर्न है, ये 8 होल्डिंग पीरियड रिटर्न से कंपैरिजन नहीं कर सकते, आपको एनुअलाइज रिटर्न से कंपैरिजन करना पड़ेगा। इसीलिए तो एनुअलाइज रिटर्न निकाला जाता है। आपको लगता है ना सर होल्डिंग पीरियड रिटर्न तो निकाल लिया, एनुअलाइज रिटर्न क्यों? डिसीजन लेना है। अगर आप डिसीजन लोगे सर ए में भी 8% की कमाई, सी में भी 8%, तो दोनों एक ही है। नहीं नहीं नहीं, ये 300 डेज में कमाकर और ये 195 डेज। तो बताओ कौन सा अच्छा? सर ये वाला अच्छा है, जिसका एनुअलाइज रिटर्न ज्यादा है वो अच्छा है। तो अगर कोई मुझसे बोले, डाइवर्सिफिकेशन को एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं, कोई मुझसे बोले कि अगर आपको किसी म्यूचुअल फंड से निकलना है और किसी म्यू-, दूसरे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है इनमें से, तो मैं ये वाला भी बेच दूंगा, ये वाला भी बेच दूंगा और सी में इन्वेस्ट कर दूंगा। तो पहला पॉइंट तो यही था।
पॉइंट नंबर सिक्स में तो भी आप कर लोगे, दिक्कत नहीं है। ठीक है, assume past performance, past performance ही देखते हैं ऑफ ऑल, सब, सब थोड़ा दिख नहीं रहा बेटे, मैनेज करो, एक आध क्वेश्चन की बात है। अगर बोले हम पास्ट परफॉर्मेंस को देखते हैं और यही अगले साल भी होना है तो बताइए इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए and what will be the expected return. Sir पंद्रह percent for the next one year after above the action. Time pass है। अगर हम एक्शन लेते हैं, हम ये वाला बेचते ये वाला बेचते, सी में लगाते तो बोलो अगले साल रिटर्न कितना आएगा, फिफ्टीन परसेंट। हम ए को बेचेंगे, बी को बेचेंगे, सी में लगाएँगे। ये वाला पॉइंट तो समझ में आ भी गया होगा। अब आगे खेल है पॉइंट नंबर सेवन। सर सेवन, हाँ जी यही है। Will your answer as above point number six, पढ़ना अच्छे से। Will your above answer as point number six changes if the mutual fund charges exit load of five percent if investment is redeemed within one year? If so, advise the investor what and when the action to be taken to optimize the return. इसको मैंने क्या करवाया था समझ समझना, इसका आंसर मैंने इधर लिखा, आप सुनना ध्यान से। सर वो क्या कहता है, वो कहता है मान लो पहले म्यूचुअल फंड बी की बात करते हैं। सर ये है म्यूचुअल फंड बी, आज ये है, ठीक है सर ये है आज, और एक सौ चौबीस दिन हो चुके हैं। बोलो हाँ हो चुके, एक साल में एक सौ चौबीस दिन तो हो चुके हैं। एक सौ चौबीस दिनों में आपने प्रॉफिट कमाया कि लॉस? सर लॉस एनुअलाइज ग्यारह पॉइंट वन एट फाइव परसेंट का लॉस। क्या निकलना चाहोगे? हाँ सर निकलना चाहेंगे। तो बोले अगर अभी आप निकलना चाहते हो तो निकल सकते हो, यहाँ से निकलो और कहाँ लगाएँगे? सी में लगाएँगे। सी में क्यों लगाएँगे मैं आपको बता चुका हूं सर, लगाएँगे तो सी में ही लगाएँगे। अगर आप सी में लगाते क्योंकि सबसे ज्यादा रिटर्न उसकी है। क्यों सी में लगाने से क्या फायदा सर? ये लॉस हटेगा और हमारा पंद्रह परसेंट की कमाई होना स्टार्ट हो जाएगी। प्लीज सी में लगा दो, आज ही लगा दो। आज ही लगाओगे भाई तो पांच परसेंट एग्जिट लोड लगेगा। नो डाउट आप एक्स्ट्रा कमाओगे, आपको ये कंपैरिजन करना एक्स्ट्रा कितना कमाएँगे, एक्स्ट्रा कितना कमाएँगे और लगेगा पांच परसेंट एक्स्ट्रा। और ये जो कमाई होगी स्विच करने से, शिफ्ट करने से जो कमाई होगी उसका कंपैरिजन हम पांच परसेंट से करेंगे। यहां तक ठीक है। या तो फिर एक काम करो और बचे हुए दिन वेट कीजिए। बचा हुआ दिन कितना है सर? 241 डेज। 241 डेज का वेट कीजिए और उसके बाद तो एग्जिट लोड लगना नहीं है। तो ये चेक करो कि 241 डेज में कमाएँगे कितना। यहां तक ठीक है।
पर मुझे बताओ आप एक्स्ट्रा कितना कमाने वाले हो? एक्स्ट्रा सर अभी है माइनस सी में, सॉरी बी में लगाया तो माइनस में है, बट सर अगर हम सी में लगाते हैं, सी में लगाते तो प्लस में आएगा। मैं कह रहा हूं एक्स्ट्रा कितना कमाओगे सर? माइनस हटेगा और 15 अलग आ जाएगा सर, 15 प्लस 11.185 सर 26.185% कमाएंगे एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा, यस। और कितने दिन में कमाएंगे? 241, क्योंकि हम कंपैरिजन यही कर रहे हैं। इसके बाद अगर आप, अ, स्विच करते हो तो आपको एग्जिट लोड लगने वाला नहीं है। तो मैंने इन एक्स्ट्रा दिन की एक्स्ट्रा कमाई निकाला और कमाई आ रहा है 17.29%। इसका कंपैरिजन 5% से करो, क्या कहते हो? इतना एक्स्ट्रा कमा सकते हो 241 डेज में, 241 डेज में, बट लगेगा 5% एग्जिट लोड। क्या चाहते हो, क्या चाहते हो जल्दी से बोलो सर। सुनो ना, हाँ कर लो, ज्यादा की कमाई 5% दे दीजिए, 17.29 कमा रहे हो आप स्विच करने से। अगर ये, ये जो बचे हुए दिन है, अगर आप अगले साल करोगे तो फिर तो 5% है, अगले साल तो ऐसे भी करना वैसे भी करना। सवाल है कि अभी हमें, अ, शिफ्ट कर देना चाहिए कि नहीं सर? कर देना चाहिए। ऐसे पहले म्यूचुअल फंड बी की बात हुई, अब बात होती है म्यूचुअल फंड ए की। कितना दिन हो चुका है सर? 300 दिन हो चुका है। कितना दिन बचा है सर? 65 दिन बचा हुआ है। अभी कितने की कमाई हो रही है? 9.733 की। किसकी बात कर रहा हूं? ए में। सी में जाएंगे तो सर 15% की, तो बताओ एक्स्ट्रा कितना कमा रहे हैं सर? 5.267। कितने दिन कमाओगे? 65 डेज, 365 दिन खत्म हो जाएगा, उसके बाद तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ठीक है सर, एक्स्ट्रा कितना कमाओगे? 0.9380%। लेकिन भैया अगर आप इधर से इधर जाओगे तो 5% का खर्चा भी है। तो सर एक काम करो, मत करो, 65 दिन का इंतजार कर लीजिए और उसके बाद आप इधर से इधर शिफ्ट हो सकते। इंस्टीट्यूट ने इतना डिटेल नहीं बताया, उन्होंने दो लाइन में लिखकर खत्म कर दिया। If the mutual fund change exit load charge, sorry, 5%, if units are redeemed within 1 year, then units of B should be redeemed now and unit of A should be redeemed after 65 days. बाकी बुक में लिखा हुआ देख लेना, ये शब्द लिखे हुए। बेहतरीन क्वेश्चन है सर, प्लीज इसका डिटेल वीडियो डाल सकते हो कि अगर समझ में नहीं आया होगा ना किसी बच्चे को तो मैं डाल दूंगा। 11 मिनट मैंने बर्बाद कर दिए इस क्वेश्चन में। चलिए आगे। और ना आप कहोगे कि सर आपने ड्यूरेशन बढ़ा दिया इसका, भाई ड्यूरेशन ये नहीं समझाऊं कि मैं आपको समझाना तो पड़ेगा।
चलो जी, तो हमारी बुक का है क्वेश्चन नंबर 24। क्या ये AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, TYK 17, page नंबर 8.26। ओके, अ, अच्छा क्वेश्चन है सर, ये L D R, अ, L D R 100% है, अच्छा क्वेश्चन है और ये एल डी आर में जाना ही चाहिए। बोल रहा है Sun Moon mutual fund approved mutual fund sponsored open ended equity oriented scheme Chanakya opportunity, there were 3 plan. अच्छा क्वेश्चन है। बोले यार हम जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, एक तो हमारे पास है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान। क्या होता होगा सर? जो डिविडेंड मिलता होगा उसका री इन्वेस्टमेंट कर देते होगे, मतलब और यूनिट्स खरीद लेते हैं। दूसरा बोनस प्लान, तो जो म्यूचुअल फंड है वो कहता है एसेट मैनेजमेंट कंपनी, वो कह रही है यूनिट्स खरीद ही क्यों, हम आपको पैसे दे रहे हैं, आप हमारी यूनिट्स खरीद रहे हो, तो भैया यूनिट्स ही बोनस के रूप में दे देते, खत्म, ना पैसे देंगे ना बात होगी। और तीसरा, बीच में कुछ नहीं मिलेगा, तो बीच में अगर कुछ नहीं मिलेगा तो सर एनएवी, क्योंकि म्यूचुअल फंड देखो बीच में मैं, मैं म्यूचुअल फंड मैं यूनिट होल्डर को कुछ नहीं दे रहा हूं, कुछ नहीं दे रहा हूं तो पैसा नहीं जा रहा, पैसा नहीं जा रहा तो नेट एसेट तो ऑटोमेटिक बढ़ेगा ना, जिसका नाम है ग्रोथ प्लान। तो सबसे ज्यादा एनएवी, एनएवी की बात करूं तो इसी का होगा। बीच में मैं आपको कुछ नहीं दे रहा हूं तो मेरा कैश तो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। ओके, कुछ कह रहे, कुछ बच्चे कहेंगे सर ये वाला अच्छा भैया, ये वाला अच्छा है सर, तो फिर बीच में तो कुछ, इधर तो बीच में कुछ मिलेगा भी, इसमें तो कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़े। At the time of initial offer, ये इंपॉर्टेंट शब्द है इनिशियल, जब इनिशियल पब्लिक ऑफर किया, डेट भी दिया 1/4/99 को, तीन लोग थे मिस्टर आनंद, बच्चन, चारू, और इन्वेस्टर कितना कितना रुपए इन्वेस्ट किया, 1 लाख रुपए। कब? 1 अप्रैल निन्यानवे, 1 अप्रैल 99। अभी मैं जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूं सब इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार आपसे एक बात बोल रहा हूं। ठीक है सर, 1 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया और अब आगे से हिस्ट्री दे रखा है फंड की, कब से, 28 जुलाई 2003, और ये कौन सी डेट है, 1 अप्रैल 90। तो सर ये तो बहुत साल पहले है। हाँ, तो सर कितना यूनिट्स खरीदा होगा, कुछ नहीं दिया, कुछ नहीं। तो सर ये वाला प्राइस ले ले बेटे, ये वाला प्राइस कैसे ले सकते हो एनएवी, ये तो 28 जुलाई 2003 का है। सर लिखा तो है आईपीओ, तो आईपीओ जब किया तो कुछ दिया नहीं है, तो क्या हम फेस वैल्यू 10 रुपए एज्यूम कर ले? यस। और आईपीओ के समय यूनिट्स खरीदा है तो 1 लाख डिवाइडेड बाय 10, तो 10,000 यूनिट्स ही खरीदा होगा, एज्यूम किया मैंने। अब देखो डिविडेंड में क्या लिखा है, डिविडेंड में ये लिखा है कि डिविडेंड, डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान में हमको ये देखना पड़ेगा, तो सर डिविडेंड मिलेगा, हाँ, और फिर यूनिट्स और खरीदेंगे तो यूनिट्स बढ़ जाएगा। ये डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान में मान के चल रहा हूं।
और फिर डिविडेंड मिला तो फिर और यूनिट्स खरीदा, पर खरीदा किसके हिसाब से, इसके हिसाब से। फिर और डिविडेंड मिला तो और यूनिट। तो हमें अल्टीमेटली क्या देखना है, हमें बस इतना देखना है सर कि हमने यहाँ जो पैसा लगाया था वो इकतीस सात दो हजार नौ, सर लगाया कब था, एक अप्रैल नाइनटी नाइन से इकतीस जुलाई 2009, मतलब कितने साल बाद सर, 124 महीने काउंट कर लेना 2009 से, ठीक है, 120 प्लस 4 124 मंथ बाद, मंथ में काम हुआ है इस क्वेश्चन में, 124 महीने बाद नंबर ऑफ यूनिट्स, क्योंकि डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़कर कितना हो गए, पहला काम तो ये निकालना। तो सर इसमें नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ेगा, हाँ जी। सर बोनस प्लान में भी नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ेगा, हाँ, लेकिन ग्रोथ प्लान में नंबर ऑफ यूनिट्स नहीं बढ़ेगा, ठीक है। और थर्टी फर्स्ट जुलाई को सारी की सारी यूनिट्स रिडीम्ड कर दिए। क्वेश्चन अच्छा है, बार बार आता है, टाइम लग जाता है तो लग जाए। इसके अलावा आपको क्या निकालना, एनुअल रेट ऑफ रिटर्न और या मांगेगा इफेक्टिव यील्ड। आपको करना एक ही तरीके से, हालाँकि आपका जो एक्स्ट्रा नॉलेज है, एक्स्ट्रा ज्ञान है सर, इफेक्टिव यील्ड तो अलग होता है और एनुअलाइज रेट ऑफ रिटर्न, भाई साहब प्लीज बहुत करवा चुका हूँ ये सब काम, कोई फायदा नहीं है, वैसे ही करो जैसे institute. Sir long term capital gain exempt हो जाएगा, बिल्कुल सही, अच्छी बात है। बोले शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 10% लगेगा। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन सबको मालूम है, अगर एक साल के अंदर अंदर यूनिट्स जो खरीदा है, एक साल के अंदर अंदर जो खरीदा है, अगर उसको रिडीम करेंगे तो उस पे कैपिटल गेन टैक्स लगेगा। सर मतलब 31 जुलाई से पहले, सर 24 मार्च 2009, हाँ ये अभी अभी का है, तो यहाँ जो डिविडेंड जो यूनिट्स खरीदा गया होगा उस पे आपको कैपिटल गेन टैक्स देना होगा। और इसके अलावा सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स 0.2% सिर्फ और सिर्फ किस पे लगता है, रिडेम्पशन ऑफ यूनिट्स में लगता है। इग्नोर एजुकेशन सेस। तो सुनो ध्यान से, हमने एज्यूम किया एक लाख डिवाइडेड बाय दस, दस हजार यूनिट्स, ओके दस हजार यूनिट्स था, डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान की मैं बात कर रहा हूँ। और सर फिर 20% डिविडेंड है, यस, तो 20% मतलब सर दस हजार इंटू दस इंटू ट्वेंटी परसेंट, दस, याद रखना फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना, और फेस वैल्यू है दस रुपए। ओके सर, तो जो बीस हजार यूनिट्स, बीस हजार रुपए मिले, तो हमने कितने में यूनिट्स खरीदा सर, तीस रुपए सत्तर पैसे में। यहाँ जो एनएवी होगा उसके हिसाब से यूनिट्स खरीदेंगे। किसी बच्चे ने यहाँ गड़बड़ किया था, यूनिट्स को राउंडेड ऑफ कर दिया था, यूनिट्स फ्रैक्शन, मैं बता रहा हूँ एग्जाम में ऐसा हुआ भाई, यूनिट्स को प्लीज राउंड ऑफ मत करना, पॉइंट के बाद दो या तीन डिजिट लिखना पक्का। ओके सर, तो बीस हजार डिवाइडेड बाय किया तो ये एक्स्ट्रा यूनिट आ गया। सर अगली बार डिविडेंड इस पे लगेगा इंटू दस इंटू सेवेंटी परसेंट।
ठीक, इस तरह से चलते जाएँगे और एनएवी से डिवाइड करेंगे तो एनएवी उस समय का जिस दिन डिविडेंड मिल रहा है, फिर न्यू यूनिट्स आएगा। इस तरह से हमारे पास टोटल यूनिट्स कितना हो गया, चौदह हजार नौ सौ छह पॉइंट वन फाइव। कितने महीने बाद, एक सौ चौबीस महीने बाद। अब सर चौदह हजार नौ सौ छह पॉइंट वन फाइव यूनिट्स को बेचेंगे, यस थर्टी फर्स्ट जुलाई को बेच देंगे उन्होंने कहा, और थर्टी फर्स्ट जुलाई को रेट क्या है, fifty three point seven five. तो sir fifty three point seven five का बेचेंगे क्या, बेच दिया fifty three point seven five. हम निकाल क्या, हम ये निकाल रहे हैं भाई कि हमने एक सौ चौबीस महीने पहले एक लाख रुपया लगाया था और आज कितना हो गया, तो हम परसेंटेज निकाल लेंगे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। तो सर सोलह हजार दो सौ दो, सोलह सौ दो, एस टी टी तो कटेगा ना यार, हाँ बेचोगे तो बेचते समय S T T point two percent, तो सर इतना मिलेगा। और एक चीज स्पेशल है, capital gain tax. Capital gain tax एक साल पहले पहले कितना यूनिट्स खरीदा था सर, ये वाला कैपिटल गेन टैक्स में फंसेगा, बाकी आप देख लेना। और कितना यूनिट्स, ये वाला ग्यारह सौ चौवालीस पॉइंट फोर थ्री यूनिट्स कितने के हिसाब से, forty eight point one zero के हिसाब से खरीदा था, और बेच कितने के हिसाब से रहा सर, fifty three point seven five. तो fifty three point seven five minus forty eight point one zero, this is capital gain. Institute capital gain निकालते समय एसटीटी को, अ, ये मान रहा है कि आप इसको एक्सपेंसेस की तरह ट्रीट कर सकते हो, हालाँकि नहीं करते, हालाँकि उन्होंने स्टार लगाकर लिख दिया कि आप इसे इग्नोर भी कर सकते हो। मेरे पर सॉल्यूशन में किया तो मैं वैसे करवा। तो सर हमने इतने का बेचा, टैक्स काटने के बाद नेट हमको इतना मिला, खरीदा था 48.17 में, तो कैपिटल गेन पर यूनिट आया ग्यारह सौ चौवालीस पॉइंट फोर थ्री यूनिट्स है, और इसका फिर दस परसेंट, टेन परसेंट हमारा क्या हो गया, अ, short term capital gain tax, वो भी माइनस कर दिया, उसके बावजूद भी हमारे पास इतना पैसा बचा हुआ है। तो अब सिंपल है, holding period return, holding period return निकालना आता, फिर एनुअलाइज रिटर्न निकाल लेंगे। Okay sir, holding period return इतना है, लास्ट का वैल्यू लगाया था एक लाख डिवाइडेड बाय एक लाख इंटू हंड्रेड, तो ये आ गया होल्डिंग पीरियड रिटर्न। अब एनुअलाइज ये कितने महीने का है सर, ये एक सौ चौबीस महीने का, तो बारह महीने का कितना निकल जाएगा, दिस इज इफेक्टिव यील्ड बोलेगा, ये एनुअलाइज रेट ऑफ रिटर्न बोलेगा, एक ही बात है। ओके सर, मजा आ गया।
ओके, दूसरा है बोनस प्लान। बोनस में कुछ नहीं, हमारे पास यूनिट्स कितनी थी, एक लाख। इस दिन बोनस हुआ फाइव इज टू फोर, पाँच के बदले, चार के बदले में पाँच, तो सर बारह हजार पाँच सौ यूनिट्स बोनस के रूप में मिली, तो टोटल हो गई बाईस हजार पाँच सौ। फिर तीन के बदले में एक, सर सात साढ़े सात, तो सर ये टोटल मिलाकर thirty seven five hundred units हो गई। Thirty seven five hundred units कितने के हिसाब से बेचेंगे, चेक करो सर twenty two point nine eight के हिसाब से बेचेंगे, ठीक है, twenty two point nine eight के हिसाब से बेचा, एस टी टी काटा तो ये आ गया। अब बात है कैपिटल गेन टैक्स की, और फिर आपका ज्ञान आपके बीच में आएगा कि सर बोनस तो फ्री है, in cost of acquisition bonus, bonus units का या बोनस शेयर्स का जीरो लेते हैं, इंस्टीट्यूट ने लिया है तो हम भी लेंगे, और इंस्टीट्यूट ने लिया है उस दिन जिस दिन बोनस मिला ना, ये, ये वाला, इसमें शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, उस दिन यूनिट्स कितने का था और आज कितने का एसटीटी को एक्सपेंसेस माना इंटू साथ इंटू कैपिटल गेन, तो ये आ गया, ठीक है। और सर ये निकल गया होल्डिंग पीरियड रिटर्न और ये निकल गया एनुअलाइज्ड रिटर्न। वाह सर, सर ग्रोथ प्लान, चलो ग्रोथ भी देख लेते हैं। ग्रोथ में तो कुछ है नहीं है। दस हजार का लास्ट में जो प्लान सी है उसका लास्ट में eighty two point zero seven था, सर मल्टीप्लाई किया एस टी टी काटा तो ये आ गया, और होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल लिया और उसके बाद फिर हमने इफेक्टिव यील्ड निकाला। जो भी टाइम लगा वो किसमें लगेगा सर, डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान में। अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज देख ले। ऐसे एक नहीं ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, इसलिए मैंने इसमें ज्यादा टाइम लगा दिया। तैयार है सर? क्वेश्चन नंबर 25 हमारी बुक का है। अगर आप अपने इसमें देखोगे, सॉरी AFM मॉड्यूल की बात करो, AFM मॉड्यूल में टी वाई के 18, मतलब सर ये क्वेश्चन भी AFM मॉड्यूल में डला हुआ है कि यस, टी वाई के 18 पेज नंबर 8.27, और पिछला वाला भी क्वेश्चन हमारे AFM मॉड्यूल का ही क्वेश्चन है। सर तो सर इसको करवाओगे, इसको मैं नहीं करूंगा। इसमें खास बात देखना, 10 से डिवाइड मत कर देना। यहाँ इन्वेस्टमेंट दे रखा और एनएवी, जिस दिन आपने इन्वेस्टमेंट किया एनएवी दे रखा है, तो 2 लाख डिवाइडेड बाई ये, 2 लाख डिवाइडेड बाई ये कर लेना। कुछ बच्चों ने ना मालूम है 10 से डिवाइड कर दिया था इस क्वेश्चन में, इसलिए मैंने आपको स्पेसिफिकली याद दिला। बाकी तो कुछ है नहीं है। और सर यहाँ तो दो ही प्लान है क्या? हाँ नहीं है तो तीनों ही। कौन कौन सा है यार? सर यहाँ डिविडेंड प्लान है, ठीक है, और बोनस प्लान है, दो ही तो है। वाह, फिर तो लॉटरी लग गई आपकी। और सर कैपिटल गेन when का कोई झंझट नहीं, सर एसटीटी का कोई झंझट नहीं, सर एजुकेशन से वो तो है ही नहीं है। तो सर ये तो होमवर्क देना, कर लेना कर लेना कर लेना। अच्छा क्वेश्चन है। एलडीआर में डालोगे कि सवाल ही पैदा नहीं होता।
बस एक विशेष बात है, बस एनएवी निकालते समय इससे डिवाइड करोगे। चलिए आगे। तो सिंड्रेला कट कर दो, काम का नहीं है, कट कर दीजिए ये पूरा कट। ओके सर, ये भी कट, हाँ टाइम थोड़ी नहीं सर, ये भी काट देंगे कि बिल्कुल काटा लगा दो। ये वाला क्वेश्चन अच्छा है भाई साहब, इस क्वेश्चन से एक क्वेश्चन निकल के आएगा। यस सर, एक बार क्या रीड करे क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलो देखते हैं लिखा क्या है। लिखा है during the year 2017 an investor invested in a mutual fund. ठीक है भाई, 2017 तो capital gain and dividend for दोनों मिलाकर तीन रुपए पर यूनिट कैपिटल गेन, मतलब सर ये डिविडेंड के रूप में मिला हमको, सीधी सी बात है, मतलब म्यूचुअल फंड ने बीच में हमें दिया, विच वर री इन्वेस्टेड, और बोले हम इसको 23.75 के हिसाब से री इन्वेस्ट कर देते हैं। तो सर ये लास्ट का एनएवी है। Yes, the investor had total units 26,750 है, पर टोटल यूनिट्स कब है? बोले बिगिनिंग में था, नहीं एंड में था, एंड का यूनिट्स दे रखा है। एंड का मतलब सर जो डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट किया ना वो सब मिलाकर यूनिट था 26,750। ऐसा क्या? हाँ। और एनएवी बोले अप्रिशिएट हो रहा है 18.75% से ड्यूरिंग द ईयर। सुनोगे सुनोगे क्या एंडिंग एनएवी दे दिया है? हाँ सर, बिगनिंग एनएवी नहीं दिया, पर वो बोला जो भी एनएवी रहा होगा वो बढ़ गया, और कितने से? 18.75 से बढ़, बढ़ा, तो बढ़ने के बाद ये हो गया, तो बिगनिंग एनएवी तो निकाल सकते। सर ये जो तेईस रुपए पचहत्तर पैसा दिख रहा है एनएवी, वो बढ़ के आया है, तो उसको हटाएँगे तो बीस रुपए आ जाएगा ना सर। कैसे आया है एक्स वैक्स लेके, वो मैं नहीं करवाना चाहता, CA Final में रिवीजन चल रहा है। ठीक है सर, ये तो आप समझा चुके। तो क्या हमें बिगनिंग एनएवी मिल गया? यस। लेकिन ये जो मैं करवा रहा हूं this is most important, please इसको अच्छे से देखना, अच्छे से। ओके सर, तैयार है हम लोग। ओके, अब ध्यान देना, लेट एज यू, अब मुझे क्या निकालना है, क्या मुझे निकालना क्या है सर? बस वो ये बोल रहा है कि बताओ आपने कितने रुपए का इन्वेस्टमेंट किया था, कितने रुपए का इन्वेस्टमेंट। सर एंट्री लोड वगैरह वो बाद में बता दूंगा। सर हमने एक यूनिट बीस का खरीदा था, बिल्कुल सही। कितनी यूनिट्स खरीदा था भैया? सर छब्बीस हजार सात सौ पचास, छब्बीस हजार सात सौ पचास यूनिट्स नहीं खरीदा था आपने, कुछ यूनिट्स खरीदा था, बीच में डिविडेंड भी मिला और दोनों ऐड होकर आया है छब्बीस हजार सात सौ पचास। सवाल है कि डिविडेंड से पहले आपका यूनिट्स कितना था? सर एक्स में मजा आता है हमको, एक्स लिखा।
ठीक है सर, एक्स का मतलब सर पहले का यूनिट्स, और सर हमें डिविडेंड भी तो मिला, एक यूनिट पर तीन रुपए डिविडेंड है, तो ये है नंबर ऑफ यूनिट्स पहले का, मल्टीप्लाई किससे किया, थ्री से, तो ये आ गया डिविडेंड अमाउंट, और डिवाइडेड बाय क्या किया 23.75, तो उसका इक्वेट करके आ गया कि भाई ये पहले का यूनिट्स और ये डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट, इन दोनों को ऐड किया तो आ गया 26,750। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। और फिर मैं इसको घुमा घुमा कर ये दिख ही रहा है आपको, एक इक्वेशन बना दिया, और ये वाला इक्वेशन बहुत काम का है, ये वाला इक्वेशन प्लीज इसको ध्यान से समझने की कोशिश करो, मैं बार बार इक्वेशन नहीं बनाऊंगा। सर 26,750 जो यूनिट्स है ना वो लास्ट का है, हाँ सर उसमें डिविडेंड वाला भी जुड़ा हुआ है, यस। तो मैं कह रहा हूँ बेटा इक्वेशन देखो अच्छे से, सर 26,750 है वो ये वाला एनएवी प्लस डिविडेंड मिलाकर है। मैं कहता हूं कि इस इन दोनों को मैं पार्ट में बांट दूं, तो अगर तीन से मल्टीप्लाई करूं, मैं रेशो बना दिया, रेशो समझ रहे हो ना आप? हाँ सर, ये तीन क्या है सर डिविडेंड, और ये क्या है सर, ये डिविडेंड से पहले का यूनिट। समझने की कोशिश करो, मैंने लिखा छब्बीस हजार, सर ये समझा क्यों रहा है, हम तो इससे भी तो कर सकते, समझा रहा हूँ। 26,750 और ये दोनों मिलाकर डिविडेंड मिलाकर एनएवी कितना 23.75 और तीन रुपए डिविडेंड, तो सर ये इसमें तो डिविडेंड जुड़ा हुआ है, तो इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ 23.75 प्लस थ्री। चाहिए क्या मुझे, डिविडेंड वाला चाहिए तो इंटू थ्री कर दूंगा। चाहिए क्या सर, मुझे डिविडेंड से पहले का यूनिट्स चाहिए, तो फिर इंटू क्या कर दूंगा 23.75। सर ये आया कहां से, आप इस इक्वेशन को बनाया वो मैं समझा चुका हूं। ये क्या है सर, ये इंक्लूडिंग बोनस होता ना, वैसे सर ये इंक्लूडिंग डिविडेंड है, इंक्लूडिंग डिविडेंड यूनिट्स, क्योंकि मैंने नीचे ये लिखा है सर, पर हमको डिविडेंड यूनिट से निकालना है तो बस आप मल्टीप्लाई थ्री से कर लीजिए। सर हमको न्यू यूनिट्स नहीं निकालना, हमें डिविडेंड से पहले का यूनिट्स निकालना है, तो मल्टीप्लाई 23.75 से कर लीजिए। काम आने वाला है, काम आने वाला है बस। तो आंसर क्या आया सर, 23,750। कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर, 23,750। अब 23,750 यूनिट्स हमने खरीदा था बीस रुपए के हिसाब से, और कहीं अब क्वेश्चन में बोल दिया कि एंट्री लोड लग गया पॉइंट जीरो फाइव, तो उसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया। यूनिट्स खरीदोगे तो एंट्री लोड तो लगेगा लगेगा, इसमें दिया है तो हमने यूज किया, तो हमने इतना इन्वेस्टमेंट कर रखा है, ठीक है। टोटल एंट्री लोड कितना लगा ऐसा भी पूछा है, तो टोटल एंट्री लोड तेईस हजार इंटू ये, तो ये कर दिया, ठीक है। यस सर, अच्छा क्वेश्चन है सर। इसको एलडीआर में इसको नहीं डाल रहा हूँ, क्यों? क्योंकि अगला क्वेश्चन डालूंगा, ठीक है सर।
ये वाला क्वेश्चन है सर, ये कैसा प्रिंट है? प्रिंट कैसा नहीं है एक्चुअली, इसका बोर्ड नोट्स नहीं है। आपको जो सॉफ्ट कॉपी है यूट्यूब वाले बच्चे, तो जो सॉफ्ट कॉपी दी गई है ना उसमें ये वाला क्वेश्चन नहीं डला है क्योंकि बोर्ड नोट्स नहीं था, इसलिए मैं ऐसा आगे वाली क्लास से मैं खुद लिखकर आपको बोर्ड नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा, आप चिंता ना करो, कोशिश कर रहा हूँ ऐसे। तो ये क्वेश्चन जो बच्चे, जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मेरी क्लास ले रखा है, तो अगर आप देखोगे तो आपकी बुक में मिलेगा क्वेश्चन नंबर 20। ठीक है, क्या सर ये हमारे AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है? नहीं है, नहीं है। सर क्या एग्जाम का क्वेश्चन है? हाँ। सर इस अटेम्प्ट में आया था क्या? इससे पहले वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, तो इसलिए मैं रिवीजन में करवा रहा हूँ आपको, नहीं तो नहीं करवाता। सर ये तो दिख भी नहीं रहा है ना यार, नहीं दिखेगा ना यार, मैं कैसे करूँगा? स्क्रीन जितना है जैसा है मैनेज करते हैं, कुछ नहीं है, एक चीज़ समझानी, बात खत्म। सर कोई AMC है 1 अप्रैल 2015 को है, तो है डिविडेंड प्लान है और बोनस प्लान है, उसमें इन्वेस्टमेंट कर रखा है, ठीक है। कोई मिस्टर एक्स है, इन्वेस्टर है, उन्होंने बहुत स्कीम में उनको सब पता है, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि इश्यू प्राइस क्या था। It means क्या कहना चाहते हैं, उन्हें ये नहीं पता है कि जब हमने पैसा लगाया था 1 अप्रैल 2015 को तो कितना पैसा लगाया था, एक कितना यूनिट्स खरीदा था और कितना पैसा। सर पैसा कितना लगाया था वो तो यहाँ नीचे दिया है, ठीक है सर, फेस वैल्यू 10 मान लेते हैं भैया, इश्यू प्राइस 10 मान लेते हैं ना सर, खत्म कहानी, खत्म तो खत्म। फिर तो बहुत सारे बच्चे ने मालूम है क्या बोला था जब मैं क्लास ले रहा था, बोले सर ठीक है ना सर, पिछला एक क्वेश्चन में हमने कुछ नहीं बोला था तो फेस वैल्यू हमने 10 ले लिया था ना, हाँ बोलो ना सर, हाँ तो सर यहाँ इन्वेस्टमेंट दिया 9,20,000, हाँ, और number of units, number of units वो निकाल लेंगे ना सर, इश्यू प्राइस हम 10 रुपए मान लेते हैं, ऐसे थोड़ी ना है, फिर तो खेल खत्म हो जाएगा। चलो वहां शब्द लिखा था आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर, तो यहां तो मांगा ही है भाई वो चीज। अब ध्यान से काम करना, ये सब इंफॉर्मेशन दिया है सर, ये डिविडेंड के का इंफॉर्मेशन दिया और ये बोनस 2 बार दिया हुआ है, ठीक, कोई short term capital gain when नहीं है, तो झंझट ही खत्म है। अब देखो अगर मैं डिविडेंड प्लान की बात करूं तो यहाँ इन्वेस्टमेंट है 9,20,000 और सर बोनस प्लान की बात करूं तो यहाँ है 10 लाख, ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब उन्होंने शब्द यूज किया average profit, average annual profit, मतलब क्या कहना चाहता है, मतलब वो कहना चाहता है कि यार देखो हमने जितना लगाया था, हमने हर साल हमको प्रॉफिट हुआ है सत्ताईस हजार सात सौ अड़सठ, forty eight point six zero हर साल, तो बताओ 5 साल का मिलाकर प्रॉफिट कितना, इतना है हर साल का प्रॉफिट, तो 5 साल का मिलाकर है इतना प्रॉफिट।
और आपने लगाया कितना था? सर हमने लगाया था नौ लाख बीस हजार, ये दिख रहा है आपको नौ लाख बीस हजार। तो टोटल एंडिंग वैल्यू आ गया आपका, यस, लास्ट का पांच साल बाद का एंडिंग वैल्यू आ गया। और एनएवी यहां का तो हमको मालूम ही है, मतलब सर ये इन्वेस्टमेंट वैल्यू आया लास्ट का, लास्ट का, लास्ट का क्यों निकले, बैक कैलकुलेशन होता है। और सर उससे डिवाइड किया तो ये आ गया इक्कीस हजार छह सौ सात यूनिट। सर ये इक्कीस हजार छह सौ सात यूनिट्स यहां का आया, इक्कीस हजार छह सौ सात यूनिट, और मुझे यहां पहुंचना है। मतलब सर उसमें ये वाला डिविडेंड इंक्लूड होगा कि हाँ ना भाई इंक्लूड होगा। अब बैक कैलकुलेशन से हम डिविडेंड हटा हटा कर हटा हटा कर यहां का यूनिट्स निकाल लेंगे। अगर यूनिट्स निकल गया तो फिर तो इश्यू प्राइस निकल ही जाएगा, क्योंकि हमें इन्वेस्टमेंट मालूम है नौ लाख बीस हजार। सर आपने क्या किया, अब देखो यहां से अगर मैं कहूं तीन बार डिविडेंड मिला है, वहां डेट नहीं भी दिख रही होगी क्वेश्चन में तो चिंता ना करो, डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वाली डेट है, ये वाली डेट है, ये वाली डेट, ये डिविडेंड मिला। पर डिविडेंड मिलने के बाद यूनिट्स कितने थे, इक्कीस हजार छह सौ सात। ओके सर, तो इक्कीस हजार छह सौ सात में डिविडेंड पर यूनिट मैंने निकाल लिया। सर फेस वैल्यू कितना माना मैंने, दस रुपए, वन एक रुपया पचास। ओके सर, अब, अब काम की चीज, अब मैं कहता हूं यार इसमें एनएवी कितना है, फोर्टी फाइव। अब देखो मैंने क्या निकाला, मैंने निकाला एडिशनल यूनिट्स। हालांकि मैं सीधा भी यहाँ इंटू फोर्टी फाइव कर देता तो बीस हजार नौ सौ दस निकल जाता, पर फिर भी टाइम पास किया मैंने, एडिशनल यूनिट्स इंस्टीट्यूट ने किया ना, मैंने भी किया। यार इक्कीस हजार छह सौ सात है डिवाइडेड बाय इन दोनों को ऐड कर दिया और एडिशनल यूनिट्स ये निकाल लिया one point five, bonus units, bonus units नहीं एडिशनल यूनिट्स। अब इक्कीस हजार छह, ये इक्वेशन कैसे बनाया, अभी बनाया था, अभी जस्ट बताया। और सर इक्कीस हजार छह सौ सात में से ये माइनस कर दिया तो बीस हजार नौ सौ दस निकला। सर बीस हजार नौ सौ दस कैसे निकल सकता था, इक्कीस हजार छह सौ सात into forty five divided by forty six point five, ऐसे भी निकल सकता था। तो वो वाला यूनिट्स बीस हजार नौ सौ दस यहां लिखा, बैक कैलकुलेशन चलो। इससे फिर ये सर डिविडेंड के पहले का है दस परसेंट एक रुपए, फिर इन दोनों को डिवाइड किया होगा और यहाँ एडिशनल यूनिट्स और इसमें से ये माइनस किया तो बीस हजार पाँच सौ। यस सर बात समझ में आ गई। तो लास्ट में कितना यूनिट्स सर, बीस हजार यूनिट्स। ओके, और सर यहाँ कितना आ रहा है, बीस हजार यूनिट्स। सर बिगिनिंग में इन्वेस्टमेंट कितना किया था, नौ लाख बीस हजार, और कितना यूनिट्स है बीस हजार। तो सर एनएवी आ गया, इश्यू प्राइस आ गया, यस, और इश्यू प्राइस कितना आ गया फोर्टी सिक्स, इश्यू प्राइस आ गया फोर्टी सिक्स।
आपके कॉपी में बना हुआ है, ठीक है सर। और बोनस यूनिट्स में क्या करना, बोनस यूनिट्स आराम से कर लेते, बोनस यूनिट्स के विषय में सोचते हैं, यह है bonus unit. Sir bonus units में इस बार उन्होंने यील्ड परसेंटेज में दे रखा है 6.4% और ये एवरेज यील्ड एनुअल यील्ड दे रखा है, एनुअलाइज यील्ड। तो सर एनुअलाइज यील्ड से होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल लेते हैं, आप कर सकते हो ऐसा। देखो ये है, उन्होंने एनुअलाइज यील्ड दिया है, क्योंकि मेरा इन्वेस्टमेंट 5 साल का तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न मैंने निकाल लिया, ठीक है। अब होल्डिंग पीरियड रिटर्न का फॉर्मूला क्या है, closing value minus opening value divided by opening value into hundred. तो ये आ गया 23,20,000। ये कब का आया, क्लोजिंग वैल्यू। और उस समय एनएवी कितना था बोनस यूनिट्स में सर, उस समय एनएवी था 44, तो 44 से डिवाइड कर दिया होगा मैंने, तो क्लोजिंग लास्ट में 5 साल बाद का नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया जो कि आया 30,000। ओके, अब बोनस रेशियो है वन इस टू फाइव, मतलब सर इसमें बोनस जुड़ा हुआ है इसलिए मैंने इसको 6 लिया और ऊपर 1 लिया, बाकी आपको आता है। तो सर 5,000 बोनस का हो गया, तो बचा हुआ क्या हो गया, यूनिट्स बिफोर बोनस। फिर 25,000 में भी बोनस होगा क्योंकि उसके पहले वाला बोनस, ठीक है। तो सर वन बाई फाइव किया, ठीक है सर, ये तो आ गया बीस, दस लाख डिवाइडेड बाई बीस हजार किया तो यहाँ इश्यू प्राइस आ गया 50 रुपये। तो ये दोनों क्वेश्चन अच्छे, बहुत अच्छा क्वेश्चन सर। मतलब ये एलडीआर में जाएगा कि 100% ये भी जाएगा एलडीआर, ये भी जाएगा एलडीआर, ठीक है सर। कितना टाइम हो गया है सर, 38 मिनट्स। आगे चले, हाँ जी आगे चल रहे हैं। ये वाला क्वेश्चन सर, ये वाला क्वेश्चन का भी क्या आपके पास बोर्ड नोट्स नहीं है? अगर मैं कहूँ कि ये हमारी बुक में कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 22। अच्छा क्वेश्चन है सर, एलडीआर है कि पक्का एलडीआर। और सर आईसीएआई में इस टाइप के दो क्वेश्चंस दे रखे, दोनों एक जैसे हैं, मैं दोनों नहीं करवाऊंगा, मैं एक करवाऊंगा। मैं करवा रहा हूँ टी वाई के 13 पेज नंबर 8.26, ऐसे टी वाई के 12 या 14 भी है, इसी के साथ साथ है, एक ही क्वेश्चन है तो एक ही अच्छा क्वेश्चन है। ओके सर, लिखा क्या, बोले मिस्टर एक्स ने 1 अप्रैल 2007 को, फर्स्ट अप्रैल नहीं फर्स्ट जुलाई 2007 को जब इनिशियल ऑफर था, मतलब सर 10 रुपए का एक यूनिट रहा होगा, बोल भी दिया फेस वैल्यू 10, बोले 10,000 यूनिट्स खरीदा, 10,000 यूनिट्स मतलब सर 1 लाख रुपया लगाया, 10,000 यूनिट्स 10 के हिसाब से 1 लाख रुपया लगाया। सर ये जो चार्ट है, ये जो टाइम स्केल डायग्राम है, ये आपकी कॉपी में ऑलरेडी बना हुआ।
कब लगाया सर? 1 जुलाई को 2007 को। ठीक है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ये तो बात हमको समझ में आती है। सर रिटर्न कैलकुलेशन ही है ना? हाँ जी। ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2008, ठीक एक साल बाद, dividend paid by the mutual fund 10%, मतलब सर 1 लाख का 10%, 10,000 रुपए डिविडेंड मिला। And mister X found that his annualised yield was 153.3%। एक तो शब्द लिखा है एनुअलाइज्ड 153.33%, तो सर हम क्या होल्डिंग पीरियड रिटर्न, रिटर्न निकाल सकते हैं? अब सर जो डिविडेंड मिल रहा है उसको रीइन्वेस्टमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं दिया है, हम क्या एज्यूम करेंगे? डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट हो रहा है। सर उसकी वजह, उसकी वजह है, हम मैंने बताया था कि यहाँ जब शुरू में था 10,000 यूनिट्स, जब लास्ट में देखोगे तो दिख रहा है 11,296 यूनिट्स। इसका मतलब यह यूनिट्स बढ़ी कैसे? तो बच्चों का कहना था सर यूनिट्स बीच में परचेस किया होगा, बीच में कहीं भी यूनिट्स परचेस नहीं किया, इसलिए जो डिविडेंड मिल रहा है हमने उसका रीइन्वेस्टमेंट किया है। तो सर होल्डिंग पीरियड निकल, रिटर्न निकाल ले क्या? यस। पहले मैं किस साल की बात करूंगा? पहले मैं इस साल की बात करूंगा। यहां था 10,000 यूनिट्स, 10 के हिसाब से सर 1 लाख रुपए। यहां डिविडेंड मिला 10%, मतलब सर 10,000 रुपए। यील्ड दे रखा 153.33%, यहाँ का एनएवी मांगा है। तो हमने क्या किया, हमने कहा यार 153.33% हमारा, अ, 12 महीने का रिटर्न है एनुअलाइज, पर हमने तो 9 महीने ही, 9 मंथ ही होल्ड किया है, तो मैंने 9 मंथ का होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला। अब होल्डिंग पीरियड रिटर्न का हमको फॉर्मूला पता है sir, holding period return is equal to closing value minus opening value divided by opening value, और क्लोजिंग वैल्यू मतलब हम यहाँ का वैल्यू निकाल लेते हैं, ओपनिंग तो हमको 1 लाख पता है और 115% हमारा होल्डिंग पीरियड रिटर्न है, तो सर यहाँ का वैल्यू आ गया, कितना आ गया, दो लाख पंद्रह हजार। दो लाख पंद्रह हजार। मुझे निकालना क्या है बेसिकली, मुझे निकालना एनएवी। सर तो जो 2,15,000 रुपया दिख रहा है, क्या वो 10,000 यूनिट्स का वैल्यू है? नहीं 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 भाई, 10,000 units plus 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 कुछ एक्स्ट्रा यूनिट्स भी तो आया होगा जो मैंने 10,000 रुपए में खरीदा होगा, एक्स्ट्रा यूनिट्स, एक्स्ट्रा यूनिट्स।
मतलब सर जो डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट किया वो वाला यूनिट पता कैसे लगाएंगे सर, कितने में री इन्वेस्टमेंट किया? बोले यहाँ जो एनएवी है ना उस पर री इन्वेस्टमेंट हो रहा है। अब सवाल है, एक काम करो यार, हाँ दस हजार का जो यूनिट्स खरीदा है इसी वैल्यू पे तो खरीदा होगा, वो दस हजार रुपये आप पहले अलग कर दो, बाद में हिसाब किताब करेंगे, वो एडिशनल यूनिट। पहले तो आप अगर दस हजार डिविडेंड का अमाउंट अलग कर दीजिए इसमें, तो दो लाख पांच हजार ही बचा है, हाँ, और दो लाख पांच हजार जो वैल्यू है एक्चुअल में वो टेन थाउजेंड यूनिट्स का है, हाँ, तो पहले बोले वो वाला काम कर देते, तो मैंने दो लाख पंद्रह हजार में से दस हजार हटा दिया डिविडेंड वाला अलग से अलग, तो बचा मेरा दो लाख पांच हजार। जो दो लाख पांच हजार है वो दस हजार यूनिट्स है, ये दस हजार यूनिट्स का कॉस्ट है, तो सर बीस रुपया पचास पैसे एनएवी आ गया। और वो दस हजार रुपये है ना, वो हमने री इन्वेस्टमेंट किया होगा बीस रुपए पचास पैसे के हिसाब से, तो four eighty seven point eight zero five units है। और भी बहुत सारे तरीके हैं, आप किसी से भी कर लेना, आंसर इतना ही है। सर इसका मतलब यहां इस डेट में हमारे पास अब यूनिट्स हो गई है दस हजार four eighty seven point eight zero five, इतना यूनिट्स हो गए। ठीक है सर, आगे क्या लिखा हुआ है? आगे उन्होंने ये लिखा है कि बीस परसेंट डिविडेंड दिया गया, और कब दिया गया? Twenty percent dividend was given on thirty first March दो हजार दस। नहीं, ये तो अलग है। ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार नौ, क्वेश्चन को मैंने सुधरवा लिया था, यहां से है ना भाई, ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार नौ यहां ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड वाज गिवन, और फिर वो आपसे यहां का एनएवी मांग रहा है। सर कितना परसेंट डिविडेंड दिया गया? ट्वेंटी परसेंट। सर किसका? भाई यहां जितना यूनिट्स था, सर डिविडेंड का अमाउंट एक बार निकाल ले क्या? यस, मैंने डिविडेंड का अमाउंट निकाला दस हजार चार सौ सत्तासी, दस रुपए फेस वैल्यू ट्वेंटी, सर इतना रुपए डिविडेंड मिला। अब इतना रुपए डिविडेंड तो मिल गया भाई, एनएवी कितना था आप ध्यान से देखना, इस डेट में यूनिट्स कितना था देखा जाए तो सर दस हजार चार सौ सत्तासी पॉइंट कुछ कुछ होना चाहिए, यस। लेकिन अगर क्वेश्चन ठीक से देखो तो उन्होंने कहा ठीक एक साल बाद हमने सारी ग्यारह हजार दो सौ छियानवे पॉइंट वन वन यूनिट्स बेच दी। अरे भाई यहां आपने ग्यारह हजार दो सौ छियानवे पॉइंट वन वन यूनिट्स बेचा, हाँ, और यहां था दस हजार, बीच में आया कहां से, खरीदा है क्या? नहीं सर, जो डिविडेंड होगा ना डिविडेंड, उसको हमने री इन्वेस्टमेंट किया होगा, इसलिए तो हमारी यूनिट्स बढ़ गई।
तो सर फिर तो ऐसा हुआ हमारी एडिशनल यूनिट्स कितनी बड़ी होगी, 808, और एक्चुअल में इस डिविडेंड जो है ना उससे हमने 808 यूनिट्स खरीदा होगा, तो उस एनएवी निकल गया 25.9, बस और कुछ नहीं है। और फिर उसने लास्ट में के लिए फिर हमको उन्होंने एनुअलाइज यील्ड दिया है, तो इससे होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालेंगे और एचपीआर को यूज करके closing value minus opening value करके काम कर देंगे। ये किया, होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला तो ये आ गया, मतलब सर 12 महीने का टोटल शुरू से लेके आखिरी तक 33 मंथ्स होते, काउंट कर लेना। और ये रिटर्न दिया है, ये है ओपनिंग वैल्यू क्लोजिंग वैल्यू निकाल लेंगे तो सर क्लोजिंग वैल्यू निकल गई, ओके। और यूनिट्स है इतना तो एनएवी निकल गया 26.75। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, प्लीज करके चले जाना। Thank God बात खत्म हो गई। ओके तो सर रिटर्न कैलकुलेशन खत्म हो गई। अब उम्मीद करता हूँ कि ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अब सीरियसली नहीं लगेगा जो मैंने सर ये एलडीआर में पक्का डाल देना, ठीक है सर। चले आगे। अब, अब बोर्ड नोट्स, अब आपको स्क्रीनशॉट नहीं मिलेगा, अब ऐसे आप प्रॉपर। एक और कॉन्सेप्ट आता है, वो आता है इंडिफरेंस रिटर्न। सर क्या कॉन्सेप्ट है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता है। बोले ऐसा है, राम है, राम के पास भैया 100 रुपया है, खुद से इन्वेस्ट करे और वो खुद से इन्वेस्ट करे तो 18% की कमाई होगी, उनका ये मानना है, मतलब 18 रुपये। अब राम के मन में ये है कि अगर मैं खुद से इन्वेस्ट ना करूँ, मैं म्यूचुअल फंड को अगर 100 रुपये, मुझे तो 100 ही रुपये देना, इधर दूँ या इधर दूँ, पर म्यूचुअल फंड आप 18 रुपया हम मुझे दोगे, तो बोले सुनो सुनो, अगर हम म्यूचुअल फंड को 100 रुपये देते हैं तो प्रॉब्लम क्या है, म्यूचुअल फंड में 2% उनका इनिशियल एक्सपेंसेस कट जाता है। तो यार म्यूचुअल फंड के पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्योंकि राम का पैसा 2% कट, कट गया, मैनेजमेंट खर्चा है, तो सर 98 ही मिला। यस सर, म्यूचुअल फंड को अब उस 98 को इन्वेस्ट करना है, तो 98 को इन्वेस्ट करेंगे तो कम से कम उनको 18 रुपए की तो कमाई करना चाहिए। तो परसेंटेज में बताओ सर, 18 रुपए की कमाई करना है 98 लगाकर, 2% इनिशियल काटो ना यार, प्लस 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 1% उनका हर साल का खर्चा वो भी कमाना पड़ेगा। That's it. तो म्यूचुअल फंड कितना कमाए ये इंडिफरेंस हो जाए। तो म्यूचुअल फंड खुद सोचो ना, इनिशियल कटने के बाद उनके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए 98 ही तो बचा, और 98 पे 18 रुपए तो वो कमाना पड़ेगा, प्लस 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 हर साल का जो खर्चा है वो भी कमाना पड़ेगा, तब भी उसको इंडिफरेंस रिटर्न बोलेंगे। फॉर्मूला लिखा है पर फॉर्मूला हमारे काम, फॉर्मूला कुछ नहीं है, 18 रुपया कमाना है, इनिशियल एक्सपेंसेस काट दो 98 और प्लस जो भी आपका खर्चा है वो।
ठीक, okay sir. Question number 32 sir, question number 32 क्या हमारे टी वाई के 1 पेज नंबर 8.2 फॉर्मूला छोड़ो, सब कॉमन सेंस लगाते। सर हम मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई थी, बच्चों ने जान ले ली, हो गई थी, इसको ठीक कर लेते हैं। बोले यार मिस्टर ए कितना अर्न करना चाहता है सर? 16%, तो 16% 16 ऊपर लिख लेते हैं। He is considering recently announced equity mutual fund और इनिशियल एक्सपेंसेस कट के पैसा इन्वेस्टमेंट होगा। मान लो सर 100 है तो माइनस फाइव पॉइंट फाइव, सौ minus five point five, sir ninety four point five into hundred कर रहा हूँ sir, ninety four point five into hundred इतना तो मुझे कमाना ही पड़ेगा, प्लस कुछ रिकरिंग एक्सपेंसेस है तो वो भी कमा लेंगे 1.5, दैट्स इट। ये तो परसेंटेज में है, ये ऑलरेडी परसेंटेज में, ये मैंने परसेंटेज निकाल लिया। सर 100 कहाँ से आया, एज्यूम किया, ओके तो सर 16 डिवाइडेड बाय 94.5 into 100 plus 1.5, sir answer 18.43 है। प्लीज़ भाई साहब इसको ठीक कर लेना, आंसर है 18.43%। ठीक है, गलती हो गई थी, हाँ कैलकुलेशन मिस्टेक है। आप यार इतने समझदार हो, कैलकुलेशन मुझसे तो बहुत होता है। ये कैसे बन गया, तो बन गया, तो यहाँ तक हो गया। हाँ सर, पहले का जमाना और था। ओके सर, तो ये वाला एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इसका आएगा, प्लीज कर लेना एमसीक्यूज। ये क्वेश्चन भी है, AFM का नहीं है पर क्वेश्चन अच्छा है, एक बार देख लेना इसको। इसको मैं, अ, सर एलडीआर में ये वाला डालोगे क्या? हाँ जी, इसको भूल सकते हो आप, ये मैं एल सर ये वाला क्वेश्चन आप रिवीजन में करवाओगे कि सेम ही क्वेश्चन है और ये वाला पार्ट बहुत आसानी से कर लोगे, इसलिए इसको मैं रिवीजन में नहीं करवा रहा हूँ, इसको आप देख लेना, दिल करेगा तो देख। ये वाला क्वेश्चन 34 काट ही दीजिए सर। ये वाला क्वेश्चन सिंपल है, सिंपल है, वही फॉर्मूला लगाया है और ये वाला जो पार्ट है ना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, तो इसलिए इसको आराम से कर सकते। अगर मैं नहीं भी करवाऊँ तो कॉमन सेंस लगा के कर लो। हेज फंड का एक ही क्वेश्चन है। हेज फंड है क्या? वैसे तो थियोरी अपलोड करूँगा आपको, अपलोड क्या सॉरी आपके गूगल ड्राइव में अपलोड हो गया है म्यूचुअल फंड का थियोरी, बाकी बाकी डेरिवेटिव वगैरह सब कर रहा हूँ धीरे धीरे। सर ठीक है सर, बात करें। यस, हेज फंड क्या है? Hedge fund, hedge fund, hedge fund, तो सुनो।
ये होता था कि यार देखो म्यूचुअल फंड में तो यार आप पब-, अ, आ, एसेट मैनेजमेंट कंपनी बहुत सारी पब्लिक से थोड़ा-थोड़ा पैसा लेती थी और उसको ऐसा नहीं कहीं भी दिल करेगा तो लगा देंगे, ऐसा नहीं चलता, सोच समझ के काम करना होता था, ज़्यादा डेरिवेटिव में नहीं जा सकते थे, मतलब ज़्यादा खेल नहीं खेल सकते थे उन पैसों का चाह कर भी, क्योंकि सेबी गाइडलाइन, पब्लिक का पैसा लगा है। हेज फंड में क्या था यार, हेज फंड में भाई सीए साहब है और सीए साहब को मैं हूं यहां, मैं आपका फंड मैनेजमेंट करूंगा, ओके। तो यहां दिक्कत है, यहां आप एडवर्टीजमेंट वगैरह कुछ नहीं कर सकते थे, यहां आप कम से कम लोगों का, सेबी का कहना कम से कम लोगों का पैसा लोगे, एक लिमिट होगी, वो लिमिट की और उनका फंड मैनेज कीजिए और फिर वो पैसा आप जहां चाहे वहां लिखा लगाइए, सामने वाले से बात कीजिए, कौन कितना रिस्क लेना चाहता है उस पैसे हिसाब से आप लगाइए। मतलब सर आप फंड मैनेज कर रहे हो, यस, लोगों का, उसको मैं हेज फंड बोल रहा हूं। सर हेज फंड क्यों नाम पड़ा वो अभी नहीं समझा सकता। मार्केट के गिरने से भी हेज हो सकता है। सर क्या बात कर रहे हो, म्यूचुअल फंड में तो हम पढ़े थे सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क, यहां कोई सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क नहीं है। कुछ ऐसी स्ट्रेटजी बनाऊं कि मार्केट गिरे तो भी फायदा हो जाए, हेज हो जाए। छोड़ो ना सर, थियोरी छोड़ो। <clears throat> अच्छा आता क्या है भाई साहब, इसमें एक ही क्वेश्चन है, वो है सीए का फीस कैलकुलेशन का। तो ऐसी बात है कि जब आप आए मेरे पास तो मैंने कहा भाई कितना रुपया, बोले दस लाख रुपए। मैंने कहा यार दस लाख रुपए का एक परसेंट तो आपको देना ही पड़ेगा, बेसिक फीस है, चाहे एक महीने में मैं आपका बढ़ा दूं चाहे कम कर दूं, वो मैं चलाऊंगा दिमाग बढ़ाने के लिए, पर अगर लॉस भी होता है तो ऐसा मत कि फीस ही नहीं दोगे, फीस तो आपको लगेगा लगेगा, तो ठीक है बेसिक। प्लस अगर मैं ढंग से मेहनत करता हूं तो मुझे इंसेंटिव भी चाहिए। बोले इंसेंटिव, बोले ढंग से मेहनत ये कैसे समझ में आएगा, बोले बता रहा हूं ना। बोले देखो पिछले पास्ट ईयर्स में आपका पोर्टफोलियो ऐसा रहा है, कभी ग्यारह लाख, कभी बारह लाख, कभी तेरह लाख, फिर दस लाख हो गया। बोले सुनो, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि मैं दस लाख से ऊपर करके दूंगा, पास्ट पीरियड में जो मैक्सिमम वैल्यू है अगर उससे भी बढ़ा देता हूं, उससे भी ज्यादा अगर पोर्टफोलियो आपका बढ़ा देता हूं तो इंसेंटिव चाहिए। बोले पक्का, फिर रोक नहीं सकता फिर। तो वही सब कुछ है हेज फंड में। तो question number thirty five, P Y K twenty three, page number eight point, ये आपके बुक का क्वेश्चन है। सर है क्या, ए एन पी ने हेज फंड करंटली कितना है सर, बीस करोड़ रुपए, ट्वेंटी करोड़ दिया मुझे सामने वाले, और उस पे मैं तो सीए हूं तो सर आप पॉइंट वन परसेंट तो लोगे ही लोगे बेसिक फीस, फीस कैलकुलेशन के लिए आता आप भी जानते, दो लाख रुपए तो लगेगा। इसके अलावा इंसेंटिव दो परसेंट लग मिल जाएगा मुझे अगर The incentive will be linked to gross return each year in excess of the portfolio maximum value since inception of fund. और मैक्सिमम वैल्यू दिया है 21 करोड़। अगर आप 21 करोड़ से ऊपर ले जाते हो तो वो जो डिफरेंस है, जितना ऊपर गया है, उसका आपको 2% इंसेंटिव मिलेगा। सर मान लो 29% कर दिया, आपका पहले था 21 करोड़ से 29% बढ़ा दिया, नहीं 21 से नहीं, यहाँ गलती हो सकती है, अभी 20 करोड़ है ना, तो 20 करोड़ से आपने 29 बढ़ा दिया, ठीक है सर। और माइनस क्या करोगे, इक्कीस, 21 से ऊपर गया ना, yes, maximum value past year का था उससे ऊपर गया, अभी 20 है और आपने इतना बढ़ाया कि वो 21 से भी ऊपर निकल गया, तो बोले उस पर इंसेंटिव मिलेगा 2%। दूसरे में अगर हम 4.5% से बढ़ाते तो क्या 21 से ऊपर गया सर, बीस into one point zero four five, बीस into one point zero four five, sir नहीं गया, नहीं गया तो नहीं मिलेगा इंसेंटिव, और लॉस हुआ तो काहे का इंसेंटिव, और ये आ गया टोटल। सर ये भी एलडीआर में, हाँ जी लास्ट में देख के जाना चाहिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो सर अब क्या करने वाले हैं, अब करवाने वाले हैं performance evaluation of mutual fund. ठीक है सर, स्टार्ट कर रहे हैं और मेरे लिए 1 मिनट का ब्रेक, उसके बाद जो स्टार्ट करेंगे खत्म। ओके, तो अगली बात है performance evaluation of mutual fund. Sir ये क्या चीज़ है? बिल्कुल सिंपल है। हम लोग क्या करते थे, सुनना ध्यान से सर, हम लोग शेयर्स में पैसा नहीं लगाते थे। शेयर्स में पैसे लगाने की अपेक्षा म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते थे, क्योंकि यार हमको कौन झंझट ले कि यार किस शेयर्स में पैसा लगाना है, ए में लगाना है कि बी में लगाना है कि रिलायंस में लगाना है, हम म्यूचुअल फंड को पैसे दे और वो खुद डिसाइड करेगी कहाँ करना है। अब समस्या क्या आ गई, समस्या ये आ गई कि अब म्यूचुअल फंड भी बहुत सारे हो गए, तो अब शेयर्स की बात छोड़ दीजिए, अब म्यूचुअल फंड का टेंशन है कि कौन से म्यूचुअल फंड में पैसा लगाना है। यस, तो सर टेंशन खत्म कहाँ हुई, ये तो और बढ़ गई। यस, तो सर कैसे चेक करेंगे, तो बोले एक परफॉर्मेंस चेक कीजिए, पास्ट परफॉर्मेंस की म्यूचुअल फंड ने कैसा परफॉर्मेंस किया। अगर उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, जिसमें जो म्यूचुअल फंड ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया है उसके हिसाब से आप पैसा लगाइए। तो सर इसमें हम रिटर्न देखकर भी तो काम कर सकते कर सकते, पर और भी तरीके उन्होंने बताया है, तो एक बार सुन लो। उन्होंने कहा मान लो दो म्यूचुअल फंड है, म्यूचुअल फंड ए और म्यूचुअल फंड बी, और हमें दोनों में से एक सेलेक्ट करना। अगर आप रिटर्न देखो तो इन्होंने रिटर्न 15% कमाया और इसका रिटर्न पास्ट का रिटर्न जिसको मैं आरपी बोल रहा हूं, और इन्होंने 16 कमाया, ठीक है।
सर रिटर्न ज्यादा है तो रिस्क भी तो ज्यादा है, हाँ, और सर बीटा भी तो दिया हुआ है, यस, तो मन करेगा कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन से उससे भी डिसाइड कर सकते। सर आर एफ और आर एम भी दिया हुआ है, और पोर्टफोलियो में परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन सीवी भी एक तरीका हो सकता है, पर उन्होंने तीन तरीके बताए हैं। शार्प रेशो, यस सर पढ़ा हुआ है शार्प रेशो, ट्रेनर्स रेशो ये भी मैंने पढ़ाया है। सर शार्प रेशो मतलब रिस्क प्रीमियम, और रिस्क प्रीमियम कैसे निकालते हैं, RP minus RF. Sharpe ratio में नीचे होता है total risk standard deviation. Sir Treynor ratio RP minus RF और नीचे होता है बीटा। अच्छा शार्प रेशो में, और यह है ट्रेनर रेशो। और सर अल्फा मतलब अल्फा, अल्फा कैसे निकालते, आरपी माइनस के, और के किसके हिसाब से, सीएपीएम के हिसाब। अगर शार्प रेशो ज्यादा है मतलब अच्छा परफॉर्मेंस, सर ट्रेनर रेशो ज्यादा है मतलब अच्छा। लॉजिक मैं आपको बता चुका हूं, कितने रिस्क के पीछे कितना एक्स्ट्रा रिटर्न, इतने रिस्क के पीछे कितना एक्स्ट्रा, इतने सिस्टमैटिक रिस्क के पीछे कितना एक्स्ट्रा रिटर्न, ठीक है। तो बस निकाल लेंगे। ये निकाला हमने शार्प रेशो ए का और बी का, इसका आ गया 1.6 सर इसका परफॉर्मेंस अच्छा। ट्रेनर रेशो में वही रिस्क प्रीमियम रहेगा पर नीचे क्या रहेगा, बीटा। सर इसका परफॉर्मेंस अच्छा, सर मतलब अलग अलग आ सकता, अलग अलग आ सकता। सर ये क्या कर रहे हैं, इंस्टीट्यूट ने जो पिछले अटेम्प्ट में क्वेश्चन डाल रखा है हद कर दिया, वो मैं करवाऊँगा वैसे, पर उन्होंने 16% की जगह 16 की जगह 0.16 लिया है और 7% की जगह 0.07 और बीटा का बीटा, तो ये आया उनका ट्रेनर रेशो। बच्चे पागल हो गए इस चक्कर में, बहुत कुछ घटित हुआ है। वो सर वो मैंने क्लास के साथ तो डिस्कस किया हूँ वो वाला क्वेश्चन, पर उसको सेपरेट करवा दूँगा, पेपर में सारा अपलोड कर दूँगा। तो फिर ट्रेनर रेशो 5.1 की जगह 0.0581 दिखाई दे सकता है, यस। खैर अभी यहाँ समझने की बात करो, और अल्फा हमको निकालना आता है, इसका 0.5 इसका 1.25, तो सर अल्फा किसका है, इसका है, तो इसको फर्स्ट रैंक, ठीक है, दैट्स इट। और क्या है, सिंपल है बस। मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, मान लो ये दिया है, ये दिया और ट्रेनर रेशो ऐसे दिया, तो ये परसेंटेज हटाकर आपको इसमें तो परसेंट, इसको परसेंटेज हटाकर लिखना पड़ेगा। ओके, इस टाइप का क्वेश्चन, ट्रेनर रेशो ऐसे दिया है ना, तो जो आरपी माइनस आरएफ आएगा ना वो point zero nine double zero आएगा, बस इतना याद रखना। खैर वो क्वेश्चन के साथ में होगा। तो सर इस दूसरे एग्जाम्पल को कट कर दीजिए, अभी समझ में आएगा ही नहीं।
Question number thirty six portfolio management का क्वेश्चन है। म्यूचुअल फंड मतलब सर हमारी बुक में, हमारी बुक में तो म्यूचुअल फंड में ही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स दिखाई देगा आपको। बाकी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में जो है आपका जो AFM का मॉड्यूल है ना, उसमें पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में मैंने दो क्वेश्चन छुड़वाया था। टी वाई के फोर्टी वन आपको वहां मिल जाएगा। ये वाला क्वेश्चन कुछ नहीं है, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में सर। आरपी दिया हुआ है, आरएफ दिया है, शार्प रेशो में नीचे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे और ट्रेनर रेशो में नीचे बीटा लिखेंगे और उसके हिसाब से हम काम करेंगे। ठीक है सर, ओके। तो सर इसको करे क्या, कट कर दो, ये तो मैंने वैसे भी रेगुलर क्लास में होमवर्क दे रखा। सर क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, ये भी हमारा AFM के मॉड्यूल में है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में, हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर थर्टी। इसमें तीनों मांगा है, Sharpe ratio, Treynor ratio. Sir इससे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आने का बहुत ज्यादा उम्मीद है, बहुत ज्यादा। एवं दूसरे इंस्टीट्यूट ना इस पे एमसीक्यूज पक्का पक्का देते, तो इसकी तैयारी अच्छे से करोगे। और सर इसमें आरपी दिया है लेकिन स्टैंडर्ड डेविएशन भी दिया, लेकिन सर बीटा नहीं दिया, तो बीटा के लिए हमको ये दिया हुआ है स्टैंडर्ड डेविएशन। और sir standard deviation of market भी पक्का दिया होगा, चेक करो। हाँ sir standard deviation of market दिया हुआ है और कोरिलेशन दिया, तो बीटा निकाल लेंगे। और बीटा निकाल के तो फिर कर ही सकते। ओके सर इसको भी कट कर देने की जरूरत नहीं, इसको भी कट कर सकते। ये वाला क्वेश्चन है एलडीआर, ये वाला क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, T Y K twenty two page number eight point two nine, अच्छा क्वेश्चन है। ओके सर देखें, यस देखा, there are two mutual fund, D mutual fund है और के म्यूचुअल फंड है। डी के, इसको मैंने डी म्यूचुअल फंड और के म्यूचुअल फंड बोला। ईच हैविंग क्लोज, सर ये कौन सा है, टी वाई के ट्वेंटी टू में मिल जाएगा। और दोनों की दोनों क्लोज एंडेड है, हालांकि हमें ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ओके, एनएवी दे रखा है इकतीस दिसंबर 2014 का, इक्विटी स्कीम डी म्यूचुअल फंड का एनएवी है सत्तर रुपए इकहत्तर पैसे। इसमें 99% इक्विटी कंपोनेंट है। एनएवी जो बनता वो कैसे बनता है sir, assets minus liability divided by number of units. तो एसेट्स में जनरली शेयर्स होते हैं और कैश भी तो होता है, तो बोले 99% इक्विटी पोर्शन है और बचा हुआ कैश। ठीक है सर, तो अगर मैं कहता हूँ सत्तर रुपए इकहत्तर पैसे में सत्तर रुपए हो गया इक्विटी पर यूनिट और कैश पर यूनिट हो गया पॉइंट सेवन वन। ऐसे ही किसका है, ऐसे ही के म्यूचुअल फंड का भी हमने निकाल लिया।
आगे सर, इक्विटी और कैश की क्यों जरूरत पड़ती है? क्योंकि यार देखो बीटा है या जो भी दे रखा है, बीटा मतलब समझते हो सर, मार्केट गिरेगा तो ये भी गिरेगा, पर इसमें सिर्फ क्या गिरेगा, इक्विटी गिरेगा। तो सर शार्प रेशियो दिया है, ठीक है जी सर, ट्रेनर रेशियो भी दिया है और स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा। तो स्टैंडर्ड डेविएशन कौन से रेशियो में काम आता है sir? Sharpe ratio, Sharpe ratio में काम आता है। सर स्टैंडर्ड डेविएशन का करना क्या है, शार्प रेशियो क्या करना, कुछ नहीं करना, एक बार क्वेश्चन पढ़ रहा है बस। There is no change in portfolio during the next month and annual average cost तीन रुपए per unit for the scheme of both the mutual. इसका मतलब क्या कहना चाहता है कि भाई देखो ऐसा है कि खर्च तो है, नो चेंज इन पोर्टफोलियो मतलब, मतलब कुछ खरीद नहीं रहे हैं हम और इक्विटी में पैसा नहीं डाल रहे हैं, लेकिन खर्च है तीन रुपए per unit per annum, annual per annum, एक साल का एक यूनिट के पीछे तीन रुपए खर्च है। The share market goes down by five percent within a month. बोले एक महीने में शेयर मार्केट, मार्केट डाउन हो जाएगा पांच परसेंट। तो सर मार्केट डाउन होगा तो क्या इसमें फर्क पड़ेगा? यस। इसमें फर्क पड़ेगा? यस। पर कितना? सर मार्केट पांच परसेंट से गिरेगा तो ये भी पांच परसेंट से गिरेगा? नहीं, डिपेंड करता है बीटा। ओके सर, और सर कैश में फर्क पड़ेगा अगले माह? पड़ेगा, खर्च कम हो, मतलब ये जो कैश है ये कम हो जाएगा। सर एक यूनिट का एक साल में कितना खर्चा? तीन रुपए। तो सर एक महीने में कितना? तीन डिवाइडेड बाय बारह करके, इट मीन्स मैं क्या कहना चाहता हूँ, वो आपसे क्या पूछेगा? वो आपसे पूछेगा एनएवी आफ्टर एक महीने बाद। वो आपसे पूछ रहा है एनएवी बताइए आफ्टर वन मंथ, तो वो बता सकते। मालूम है ये क्वेश्चन बेसिकली क्या है, बीटा कैसे निकलेगा उस पर, बाकी और कुछ नहीं। अगर देखोगे तो सर सबसे पहले मैंने शार्प रेशो को यूज किया, क्यों? क्योंकि मुझे शार्प रेशो मालूम था और ये मालूम था, इसकी हेल्प से मुझे आरपी माइनस आरएफ निकल गया। ओके सर, और फिर ट्रेनर रेशियो मालूम है मुझे, बीटा मालूम है, तो इसको यूज किया, तो सॉरी बीटा नहीं मालूम तो फिर मुझे बीटा पता लग गया। इसका बीटा है वन पॉइंट फाइव, तो मार्केट पाँच से गिरेगा तो पाँच इंटू वन पॉइंट फाइव, सर ये साढ़े सात परसेंट से डाउन होगा। वही हुआ, पहले मैंने कैश निकाल लिया, कैश में से ये पॉइंट टू फाइव माइनस किया, तीन रुपये साल भर का तो बारह महीने, बारह महीने का तो एक महीने का कितना, तो सर ये कैश आ गया एक महीने बाद। अब बात करते किसकी, इक्विटी की। सत्तर रुपये था, बीटा वन पॉइंट फाइव, तो पाँच परसेंट डाउन हो रहा तो ये साढ़े सात परसेंट डाउन होगा, तो ये आ गया sixty four point seven five equity portion, और इन दोनों को ऐड किया तो ये आ गया एनएवी। ठीक ठीक ट्रीटमेंट इसका भी वैसे ही। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, प्लीज इसको मैंने एलडीआर में लिखवा दिया हूँ शायद।
ये क्वेश्चन कटवा दिया, कटवाना ही था। ये क्वेश्चन करना मत करना बल्कि बिल्कुल सिंपल है, बस इसमें क्या है आपको आरपी निकालना पड़ेगा और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा। इस क्वेश्चन में आरपी निकालना पड़ेगा और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। उसके बाद तो काम हो जाएगा। और सर कोरिलेशन दिया है तो बीटा निकल जाएगा। वैसे तो क्वेश्चन अच्छा है, करने वाला क्वेश्चन लगता है मुझे, पर ठीक है यार, सिंपल है, इतना तो कर ही लोग। इस क्वेश्चन को सर कट कर दीजिए, यस। और क्वेश्चन नंबर 43 अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हुआ, कई बार, कई बार आया है क्वेश्चन। सर हमारी बुक में टी वाई के AFM मॉड्यूल में टी वाई के 21 पेज नंबर 8, अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है सर, एक बार देखिए क्या, हाँ देख रहे हैं, देखिए ये तो सर आपको, ये तो हमको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, मैं समझाना भी नहीं चाहता, ये जब समझा दिया जो समझाना था। जरा काम की बात, काम की बात इस क्वेश्चन में स्पेशल क्या है सर? इस क्वेश्चन में स्पेशल ये है कि जैसे यार म्यूचुअल फंड कमाती है पैसा, यस, और सर कंपनी से डिविडेंड भी मिलता है, तो क्या वो डिविडेंड अपने यूनिट होल्डर को हर महीने बांटती होगी? नहीं सर, हर महीने क्यों बांटे? जो डिविडेंड मिलता है या जो डिविडेंड एक्रू होता है, जो डिविडेंड मिलता है उसको हर महीने नहीं बांटती, क्योंकि ऐसा में तो काम कैसे चलेगा, हर 2-3 महीने में एक बार बांटती। अब सर जब 3 महीने में एक बार बांटती है, जैसे पहले महीने का डिविडेंड, अभी यूनिट होल्डर मान लो 3 लाख थे, पहले, पहले महीने डिविडेंड मिल गया है, वैसे ये यूनिट होल्डर को बढ़ जाना चाहिए था पर नहीं बटा, बोले हम आपको 3 महीने बाद देंगे। जब 3 महीने हुए पर बीच में और भी तो लोग आए होंगे, तो वो जो पहले महीने का डिविडेंड है वो फर्स्ट मंथ का डिविडेंड सिर्फ उन्हीं यूनिट होल्डर को मिलना चाहिए जो उस दिन थे, उन लोगों को नहीं मिलना चाहिए जो बाद में आए। सर इसलिए तो एनएवी निकालते हैं। यस, पर ये क्वेश्चन अजीब सा है, इस क्वेश्चन में ही दिक्कत है। अच्छा सर क्या दिक्कत है, एक बार डिस्कस करें, डिस्कस कर रहा हूँ क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में लिखा है कि एक ओपन एंडेड स्कीम है, म्यूचुअल फंड है, जिसने 1 अप्रैल को 300 लाख यूनिट इश्यू किया। ठीक है भाई, 1 अप्रैल को 300 लाख यूनिट्स इश्यू किया, और कितने के हिसाब से, बोले अठारह रुपये पचहत्तर पैसे के हिसाब से, तो टोल-, टोटल नेट एसेट आ गया 5625। भाई तीन सौ ना-, 300 लाख यूनिट्स इश्यू हो रहा है, एक यूनिट है अठारह रुपये पचहत्तर पैसे के हिसाब से, तो टोटल 5625 था।
आगे, आगे बहुत कुछ लिखा है, पर मैं उसकी आगे क्या लिखा है सर बताओ। बोले at the end of April, बोले ये अप्रैल खत्म हुआ, ठीक है अप्रैल खत्म। अब बोले इट इज इश्यूड 6 लाख यूनिट्स और इश्यू हो रहा है, प्लीज ध्यान देना। कितने में? बोले ओपनिंग एनएवी में। पागल हो, हमने पूरा चैप्टर खराब कर रहे हो। हमने अभी तक ये समझा है कि जिस दिन यूनिट्स इश्यू होता है उस दिन का एनएवी कितना होता है उस पे इश्यू होता है। बोले नहीं हम ऐसा नहीं कर रहे, हमारी मर्जी, हम इस पर इश्यू करेंगे अठारह रुपए पचहत्तर पैसे के हिसाब से। कितना यूनिट्स इश्यू कर रहे हैं? बोले 6 लाख। अब यार ये कह रहे हैं यार बीच में कमाई हो रही है डिविडेंड, और कितना डिविडेंड हो रहा है? बोले ये देखो, ये देखो इनकम ऑफ अप्रैल दे रखा है डिविडेंड 22.95, ये 22.95 लैक्स। ये लोग जो 300 लाख यूनिट होल्डर है ना, वो कह रहे हैं यार 6 लाख यूनिट्स इश्यू हो रहा है। बोले हाँ, और बोले ओपनिंग एनएवी पे, बोले हाँ ओपनिंग एनएवी पे, मतलब ये वाला एनएवी पे। तो ये कहते भाई हम लोग पागल है क्या, ये जो कमाया है, ये जो कमाई हुई है किसको, म्यूचुअल फंड को, इस पे ये 6 लाख का अधिकार थोड़ी ना है। कल को जब डिविडेंड बटेगा तो बोले ये जो बटेगा ना वो तो हम सब में बट जाएगा, जबकि इस पे तो सिर्फ हमारा अधिकार है। प्रॉब्लम ये है, अगर यहीं के एनएवी पे इश्यू होता तो दिक्कत थी ही नहीं, दिक्कत है कि आप ओपनिंग एनएवी पर इश्यू कर रहे हो। तो आईसीएआई का कहना, हमने ये नहीं बोला सिर्फ ओपनिंग एनएवी, आगे भी बोला है। अब जरा आगे पढ़ो, बोले हम जो यूनिट्स इश्यू करेंगे 6 लाख, वो ओपनिंग एनएवी प्लस लोट। बोले इसमें क्या है, लोट से तो हमको पहले भी, हमसे भी तो लोट लिया है, हमारा समस्या लोट का नहीं है, एंट्री लोट का, हमारा समस्या ये वाला इनकम। बोले सुनो, और एडजस्ट होगा डिविडेंड इक्वलाइजेशन। सर मतलब, बोले आप समझा रहे हैं ना, जब से आप हल्ला कर रहे थे, अब मेरी बात सुनो, जो 6 लाख यूनिट होल्डर है वो देंगे हमें ये अठारह रुपया पचहत्तर पैसे तो देंगे ही, साथ में एंट्री लोड भी लेंगे, साथ में सुनो सुनो सुनो, अभी ये जो है आप 300 में बटता, बोले हाँ कितना बटता, बोले 22.95 डिवाइडेड बाय 300, बोले 0.0765 एक यूनिट को मिलता, बोले हाँ हमको तो मिलता। बोले अभी ये अभी मैंने रखा हूं, ये आप ही का पैसा है। बोले इन 6 लाख से एक यूनिट पे मैं 0.0765 और बुलवा लेता हूं, ठीक है ना, पैसा आ गया भाई, एनएवी का जो देना था दिया, जो लोट का देना था दिया, और मैंने उनसे एक्स्ट्रा बुलवाया है, जो डिविडेंड आपको बांटने वाला था वो तो नहीं बांट रहा हूं, प्लस उतना ही पैसा 6 लाख के हिसाब से बुलवा लिया। अब आप दोनों एक बराबर हो गए, अब आप दोनों इक्वल हो गए।
सर ऐसा हमने गुडविल में पढ़ा था। हाँ, ओल्ड पार्टनर्स नहीं, न्यू पार्टनर्स जब आता है तो गुडविल का पैसा लेकर आता है ताकि जब फ्यूचर में हम प्रॉफिट बांटते तो सबको बराबर बटे। पता नहीं गुडविल पढ़ा। ओके सर, तो वो आपसे पॉइंट नंबर वन में वही पूछ रहा, कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया। इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन मांगा है, तो देखो कैसे निकला है काम, कहाँ गया भाई, ये टेबल आपको बनाना पड़ेगा, क्वेश्चन बार बार आता है। बोले अप्रैल में हमारे पास 300 यूनिट्स थी और बाईस लाख पंचानवे हजार की हमारी इनकम हुई थी। इनकम पूछ रहा, तो बोले एक यूनिट पर इतनी इनकम हुई थी, ठीक है। बस बोले जब 6 लाख यूनिट होल्डर आए तो उनसे हम इतना तो बुलवाएँगे ही, एनएवी वेनएवी जो देना है देंगे, पर इनकम के रूप में उनसे हम मंगवाएँगे। क्यों मंगवाएँगे? क्योंकि जब फ्यूचर में बांटना रहेगा तो सबको एक बराबर बटे। तो अब हम बोल सकते हैं कि हमारे पास पैसा इतना ये है, हमारे पास था और ये हमसे उनने बुलवा, हमने बुलवाया, हमने मतलब म्यूचुअल फंड ने। तो सर इतना पैसा हमारे पास टोटल है जो कि 306 में बटेगा तो सबको बराबर बराबर बट जाएगा। अब तो खुश। तो मई में भी इनकम हुई ना यार, यस। और इस मई का जो इनकम हुआ अब तो पूरे 306, क्योंकि वो लोग भी तो आ चुके हैं। अब आ गया, अब 3 लाख यूनिट होल्डर जाना चाहते हैं जो अप्रैल में भी थे मई में भी, मतलब सर उनको जो पैसा बटेगा, पैसा पैसा एनएवी जो है होगा होगा, पर जो बटेगा वो कितना बटेगा, बोले पॉइंट फाइव से, मतलब वन पॉइंट वन एट, मतलब जो जा रहा है 2 महीने बाद उनको ये भी मिलेगा अप्रैल का इनकम और मई का इनकम भी मिलेगा। इनकम मिलेगा बोल रहा हूं मैं, एनएवी तो जो मिलना है मिलेगा ही मिलेगा। और इसमें मैंने जून का भी इनकम जोड़ दिया, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने लिखा कि जो इनकम हमारे पास अवेलेबल था उसका 70% हमने डिविडेंड दे दिया, तो वो 70% यहाँ डिविडेंड भी ले लिया। इसके बावजूद भी हमारे पास इतना पैसा बचा है तीन सौ तीस तीन के हिसाब से, तो ये है इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन। दूसरा इश्यू प्राइस अप्रैल में क्या होगा? सर अप्रैल में हम एनएवी जो भी होगा, ओपनिंग एनएवी बोला तो अठारह रुपये पचहत्तर पैसे प्लस लोट, प्लस लोट प्लस पैसा बुलवाएँगे कितना, पॉइंट जीरो सेवन सिक्स फाइव, तो ये आ गया इश्यू प्राइस, सिंपल है। दूसरा रीपर्चेस प्राइस क्या होगा, तो सर ओपनिंग एनएवी यही अठारह रुपये पचहत्तर पैसे माइनस लोट, और सामने वाला जब ले जाएगा तो उसको ये पैसे इनकम भी तो देना पड़ेगा point one eight nine zero. Sir इसके लिए तो डिटेल में लेक्चर देखोगे तो बहुत अच्छी बात है, याद आ गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो डिटेल में लेक्चर। उसके बाद क्या मांगा सर, एनएवी मांगा तीस जून को, तीस जून का एनएवी।
तो सबसे पहले एनएवी, एनएवी तो निकालना आता है। बोले सर ओपनिंग हमारे पास ये था, ठीक है सर 3 महीने की इनकम हुई, सर जो आए 6 लाख वो कितना पैसा लेके आए, 6 लाख यूनिट होल्डर लेके आए, कितने के हिसाब से 19.2015। सर पोर्टफोलियो का वैल्यू भी तो बढ़ा, लिखा हुआ है, यस पोर्टफोलियो का वैल्यू। सर रिडीम्ड हुआ यूनिट्स 3 लाख यूनिट होल्डर को हमने इतना दिया, यस। और सर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ डिवाइडेड बाय 300 था, तो ये आ गया हमारा एनएवी 3 महीने बाद का। ओके सर क्वेश्चन अच्छा था, क्वेश्चन बड़ा था, टाइम लगना ही था। ये वाला क्वेश्चन कट ही कर दो, सेम क्वेश्चन है सर, ये वाला क्वेश्चन भी कट कर दीजिए, यस आपको प्रैक्टिस के लिए दिया था। ये वाला तो मैंने ही काट दिया, रिपीट हुआ था। और ये मैं करवाऊँगा वैसे, पर बहुत अच्छा क्वेश्चन आया था ये, मालूम है परसेंटेज हटाकर बात किया था, ट्रेनर रेशो ना, मजा आ गया था क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 42, हमारे AFM का जो मॉड्यूल है उसमें टी वाई के 16 पेज नंबर 8.26 देख ले सर, क्या मांग रहा है, कुछ नहीं एनएवी मांग रहा है, एनएवी निकाल सकते। 1 अप्रैल से बात होती तो शायद कैश वाली बात आ जाती है, 1 अप्रैल की जब भी बात होती कैश वाली बात। तो 1 अप्रैल को एबीसी म्यूचुअल फंड ने कितना यूनिट्स इश्यू किया, 20 लाख, कितने के हिसाब से, 10 के हिसाब से। सर 200 लाख हमारे पास आया, उसमें से 12 लाख का खर्चा हो गया, उसमें से ए वन एटी फाइव लाख आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो हमारे पास 3 लाख रुपए कैश बचा। बीच में ड्यूरिंग द मंथ क्या हुआ सर, 60 लाख का कुछ इंस्ट्रूमेंट था, उसको हमने 63 लाख का बेच दिया। पैसा कितना आया, 63, तो 63 की बात करो, मैं पैसों की बात कर रहा हूँ। तो प्रॉफिट भी तो हुआ, वो बाद में सोचेंगे, 3 लाख का प्रॉफिट बाद में सोचेंगे। सर इसके अलावा आपने और 56 लाख का सिक्योरिटी खरीदा, तो सर पैसा गया तो माइनस करो, ठीक है सर। इसके अलावा मैनेजमेंट एक्सपेंसेस थे 8 लाख, उसमें से 10% अभी भी एरियर है, मतलब 8 लाख का 90% तो आपने पेमेंट कर दिया, पैसा गया। सर इसके अलावा डिविडेंड का भी इनकम हुआ 2 लाख रुपए प्लस। इसके अलावा ये वाले पॉइंट में मैं फंस गया था, डिस्ट्रीब्यूट किया 80% ऑफ रियलाइज्ड अर्निंग। तो मुझे ऐसा लगा था कि सर 2 लाख जो कमाया उसमें से हमने यूनिट होल्डर को 80% डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, लेकिन ऐसा नहीं है। रियलाइज्ड अर्निंग दो रूप में हुई है, एक कैपिटल गेन और एक है डिविडेंड इनकम। सर ये एलडीआर में जाएगा क्या? इसके लिए जा सकता है पर चल जाएगा।
सर कैपिटल गेन जो हुआ उसका 80% डिस्ट्रीब्यूट हुआ, जो डिविडेंड इनकम हुआ उसका 80% डिविडेंड हुआ, तो हमारे पास क्लोजिंग कैश बचा 0.8 और क्लोजिंग कैश आ जाएगा यहाँ। वैल्यू ऑफ शेयर पोर्टफोलियो दिया है क्वेश्चन में 198 और आउटस्टैंडिंग मैनेजमेंट एक्सपेंसेस है ये, तो एनएवी आ गया 9.9। इसके अलावा होल्डिंग पीरियड रिटर्न मांगा है तो क्लोजिंग एनएवी माइनस ओपनिंग एनएवी, और ये डिविडेंड पर यूनिट निकाल लिया मैंने 1.60 शायद दिया हुआ है, यस सर, और 2.40 डिवाइडेड बाय 20 लाख यूनिट, तो एनएवी ये कैपिटल गेन पर यूनिट और डिविडेंड पर यूनिट निकाल लिया, तो ये आ गया 1% वन मंथ का, तो 12 महीने का 12%। अच्छा क्वेश्चन है, चलिए आगे। क्वेश्चन नंबर 46 वैसा ही है, तो सर कट कर सकते हैं कि कट कर दो, कोई दिक्कत नहीं। ओहो, अब दो ऐसे कॉन्सेप्ट है जिसके क्वेश्चन नहीं है, अगर चाहो तो रिवीजन करो, चाहो तो यहाँ रिवीजन आपका खत्म। इट मीन्स मुझे फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल उसका मैं मुझे रिवाइज करवाना पड़ेगा, और शायद ये क्वेश्चन है, देख रहे हैं ना आपको, हाँ सर ये वाला क्वेश्चन है। और फार्मा नेट सेलेक्टिविटी के अलावा जो है मैं आपको जो करवाऊंगा वो करवाऊंगा ट्रैकिंग एरर, ट्रैकिंग एरर और Fama net selectivity model. Sir ये कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस नहीं हैं, अगर AFM मॉड्यूल की बात करूं तो, तो क्या किया जाए, रिवीजन कर ले कि रिवीजन सर कर लेते एक बार, जब इतना कर किया है तो थोड़ा और कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं ट्रैकिंग एरर और फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल का रिवीजन करवा देता हूँ, पर टाइम लगेगा 10-15 मिनट तो लगेगा भाई, इतना टाइम अगर दे सकते तो बहुत अच्छी, ठीक है ना सर, दे रहे हैं हम लोग। चलो, तो मैंने कहा था फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल, एक ही क्वेश्चन है इसका जो एग्जाम में आया, AFM मॉड्यूल में नहीं है ये क्वेश्चन। सर क्या कॉन्सेप्ट है? कॉन्सेप्ट सिंपल है, जैसे हम लोग, अ, अ, ये डिसाइड करते हैं कि कौन से पोर्टफोलियो में पैसा लगाना है या कौन से म्यूचुअल फंड में पैसा लगाना है। मान लो दो म्यूचुअल फंड है, ठीक है सर, तो सर हम अल्फा निकालते हैं बिल्कुल, और कितना कमाया इन्होंने, हमने कहा 15% कमाया, 15%, ठीक है। और अल्फा निकालते तो हम क्या करते हैं सर, के ई निकालते हैं, ठीक है, और के ई आया है 11.40%। तो हमने कहा कि यार कमाना, कमाया 15 कमाया ना चाहिए था 11.40%, तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, 3.6% एक्स्ट्रा कमाया। लेकिन सोचो ना यार, अगर आप कह रहे हो कि 3.6% एक्स्ट्रा कमाया है, ठीक है, सिक्योरिटी मार्केट लाइन से आपने रिटर्न निकाला 11.40 एसएमएल, ठीक है सर।
तो सर यहाँ जो कमाया ये तो दो रिस्क की वजह से कमाया होगा, टोटल रिस्क, सॉरी सिस्टमैटिक और अनसिस्टमैटिक, यस। लेकिन ये जो कर रहे हो बीटा से मल्टीप्लाई करके ये जो रिटर्न निकाल रहे हो ये तो सिर्फ सिस्टमैटिक रिस्क की वजह से निकाल रहे हो, कंपेरेबल कैसे हो सकता? तो हम क्या कह रहे हैं कि आप कंपैरिजन करना है तो आप सिर्फ और सिर्फ बीटा को फोकस नहीं कर सकते, आपको स्टैंडर्ड डेविएशन को फोकस करना पड़ेगा, मतलब आपको कैपिटल मार्केट लाइन लगाना पड़ेगा। और आपने कैपिटल मार्केट लाइन लगाया। मैं कह रहा हूं कि यहां जो उसने एक्स्ट्रा कमाया है पोर्टफोलियो मैनेजर ने, वो अपनी स्किल की वजह से नहीं कमाया। सर स्किल की वजह से कमाता तो स्किल की वजह से एक्चुअल में डाइवर्सिफिकेशन भी तो इंपॉर्टेंट है। ओके सर, अब ध्यान से समझ, बहुत सारा कॉन्सेप्ट नहीं करवा सकता, टाइम कम है तो सिर्फ काम की बात करूंगा। सर इसका डिटेल वीडियो अगर आप बोलोगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आप बोलोगे तो। ओके सर, तो मैंने कहा यार जो कंपैरिजन करना है वो मुझे तो इससे करना है ना, मतलब मुझे यहाँ टोटल रिस्क लेना, मुझे कैपिटल मार्केट लाइन लगाना है। और अब मैं बोल सकता हूं कि यार अपने स्किल की वजह से उन्होंने एक्स्ट्रा कितना कमाया, one point two five percent, one point two percent. ये है सही परफॉर्मेंस। जबकि एस एम एल से डिफरेंस कितना आ रहा था, 3.6, और यहां कितना आ रहा है 1.2। तो अपने स्किल को यूज करके 1.2 कमाया, ठीक है सर, एक्स्ट्रा। तो सर जो वैसे तो एक्स्ट्रा तो 3.6 दिख रहा है, पर आपने तो 1.2 लिया तो एक्स्ट्रा तो कमाया ना यार, यस, पर वो किसकी वजह से क-, कमाया, वो कंपनसेशन मिला अनसिस्टमैटिक रिस्क का। सर थोड़ा सा समझना मुश्किल है और समझाना भी मुश्किल है यहाँ, तो सर इसको, अ, रिवीजन में याद कर ले तो चलेगा। सर बाकी कॉन्सेप्ट मैंने क्लास में अच्छे से डिस्कस कर रखा है। तो सिंपल सी बात है, मैं इस 3.6% जो है इसको दो पार्ट में डिवाइड कर, स्किल की वजह से जो कमाया उसको मैं बोल रहा हूँ 1.2%, और सर कंपनसेशन जो अनसिस्टमैटिक रिस्क का मिला तो एक्स्ट्रा जो डिफरेंस है उसमें से मैंने 1.2 माइनस कर दिया, तो जो 2.5% है वो किसकी वजह से, वो बोले compensation for unsystematic risk. Simple है, कुछ नहीं करना है। जो अल्फा निकला उसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया। सर ये कॉन्सेप्ट में टाइम लगना चाहिए, इसको दो पार्ट में मैंने डिवाइड कर दिया। फिर स्किल की वजह से जो कमाया हुआ है 1.2% और जो एक्स्ट्रा रिस्क लिया उसकी वजह से 2.4%। ठीक है सर, it means अगर मैं कहूँ आरपी माइनस एसएमएल, मतलब यार जो अल्फा है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया, एक skill used by portfolio management वह है 1.2% और अनसिस्टमैटिक हायर रिस्क की वजह से जो कंपनसेशन मिला वो 2.4%। ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, जिन्होंने मेरी क्लास नहीं कर रखा है वो ऐसे दो पार्ट में डिवाइड कर दे। That's it. इस पे एक क्वेश्चन भी है और वो क्वेश्चन ये है।
इसमें एक पोर्टफोलियो का मंथली रिटर्न दे रखा है, तो मंथली रिटर्न से मैंने आरपी निकाल लिया, ठीक है, और इससे मैंने आरएफ निकाल लिया, आरएम निकाल लिया। बोल क्या है, you are required to find out the monthly return attributable to sheer skill of the portfolio management. तो पहला काम क्या करना है, पहला काम करना है सर हमें कैपिटल मार्केट ला-, लाइन से रिटर्न निकालना, सीएमएल को यूज करके, और इसमें से माइनस कर देना तो वो आंसर आ जाएगा। वही मैंने यहाँ काम किया, मैंने कैपिटल मार्केट लाइन से रिटर्न निकाला है और इसमें से वो रिटर्न माइनस कर दिया तो ये आ गया पॉइंट फोर जीरो फोर। अब सर हमें क्या करना, अब सिक्योरिटी मार्केट लाइन से रिटर्न निकालना, और वो मैंने निकाला, बीटा को वन माना, यस बीटा को मैंने वन माना। सर बीटा को वन क्यों माना, क्योंकि लिखा है फुली डाइवर्सिफाइड, इसलिए मैंने बीटा को वन माना। और ये जो आया ये किसके हिसाब से आया सर, ये आया एसएमएल के हिसाब से, और जो कैपिटल मार्केट लाइन है उसमें से एसएमएल माइनस कर दिया, तो ये अल्फा निकाल के भी काम कर सकते हो। सर इसको छोड़ सकते हैं कि अगर आपने कॉन्सेप्ट नहीं किया तो आपको छोड़ना पड़ेगा, समझ में नहीं आया। और यहाँ इसको समझाने में मुझे आधा घंटा लग गया है रेगुलर क्लास में, तो इसको तो मैं यहाँ नहीं समझा सकता, आप बोलोगे तो डिस्क्रिप्शन। ठीक है सर। दूसरा है tracking error. Sir tracking error क्या है, ट्रैकिंग एरर क्या होता है, हम पोर्टफोलियो मैनेजर, मैनेजर का ना परफॉर्मेंस चेक करते हैं, तो हम ना उनको एक बेंचमार्क दे देते हैं, ठीक है, बेंचमार्क रिटर्न, भैया इतना कमाना है आपको, पर उन्होंने रिस्क को देखते हुए उनको इतना कमाना चाहिए था, बेंचमार्क रिटर्न बोलते हैं, पर कमाया इतना। तो यार सिर्फ एक साल का रिटर्न देख के ना हम ये नहीं बोल सकते कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, हो सकता है कि कभी-कभार तुक्का लग जाता है। तो हम कभी भी एक साल का रिटर्न पे फोकस नहीं करते, हम एवरेज लेते हैं। ठीक है सर, वो हमने एवरेज ले लिया, हमने बहुत सारे एवरेज ले लिया, और जो डिफरेंस आया उसका क्या, इन-, इसमें जो डिफरेंस आया उसको हमने नाम दिया एक्टिव रिटर्न। यार किसी साल दो परसेंट ज़्यादा है, किसी साल वन परसेंट ज़्यादा है, किसी साल तीन परसेंट ज़्यादा है, पर कभी-कभी जितना कमा, जितना बेंचमार्क था उससे कम कमाया, ये निकाल, इसको बोलते हैं एक्टिव रिटर्न। कैसे निकलेगा, the portfolio return minus benchmark return. अब इसका हम क्या करेंगे, एवरेज। अच्छा सर, और एवरेज करके इसका क्या निकालेंगे हम, स्टैंडर्ड डेविएशन, जिसको हम बोलते हैं ट्रैकिंग एरर। कुछ नहीं है भाई, ट्रैकिंग एरर, वही मैंने यहाँ काम किया, मैंने एवरेज निकाला जी, एवरेज आ गया पॉइंट एट परसेंट, और ट्रैकिंग एरर चाहो तो डिवाइडेड बाय एन कर सकते हो, वैसे यही करते हैं हम पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में, पर कभी-कभी ट्रैकिंग एरर निकालते समय जो फॉर्मूला लिखा हुआ है आपके F M, A F M के मॉड्यूल में, उन्होंने एन माइनस वन किया, वो भी मैंने आपको समझा दिया। तो सर हम ऐसे भी कर सकते, ऐसे भी कर सकते, दोनों करके आना, दोनों। सर ट्रैकिंग में एरर मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन और कुछ नहीं। किसका standard deviation? Sir active return का स्टैंडर्ड डेविएशन। अब हम निकालेंगे सीवी। सीवी मतलब sir this divided by this, CV, CV type का। अच्छा सर, मतलब sir standard deviation divided by ये, वही मैंने यहाँ काम किया। हालाँकि यहाँ शार्प रेशो जैसा फॉर्मूला बनेगा, सुनना ध्यान से सुनना। एक तो सीवी होता है और एक होता है शार्प रेशो। सर शार्प रेशो क्या होता है? शार्प रेशो होता है सर आरपी माइनस आरएफ, मतलब सर डिफरेंस ही तो डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड, और शार्प रेशो हायर होना चाहिए। अच्छा सर, तो इंफॉर्मेशन रेशो मतलब सीवी नहीं, इंफॉर्मेशन मतलब शार्प रेशो। शार्प रेशो क्या है? एवरेज एक्टिव रिटर्न, मतलब सर डिफरेंस ही तो लिया आपने, यस, और डिवाइडेड बाय क्या किया? स्टैंडर्ड डेविएशन, इसको नाम दिया इंफॉर्मेशन रेशो, और information ratio should be higher. तो सर हम सीवी निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? आपको इंफॉर्मेशन रेशो मांगेगा तो आपको यही इसी हिसाब से काम करना पड़ेगा, हायर is better. तो अगर मैं कहूँ ये दो पार्ट जो मैंने करवाया, एक active return, sorry tracking error, चाहो तो आप ये करो, चाहो तो छोड़ दीजिए, और दूसरा फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल, चाहो तो कीजिए चाहो तो छोड़ दीजिए, आप पर डिपेंड करता। मेरा काम था करवाना, मैंने करवा दिया। Thank you so much. Sir mutual fund का टेस्ट और पोर्टफोलियो का टेस्ट कल होने वाला है, नहीं होगा। कल से पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का टेस्ट होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का म्यूचुअल फंड कंप्लीट नहीं हुआ है। तो कल सिर्फ पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का टेस्ट होगा। रिवीजन वीडियो डाल देता हूं, जब इसका टेस्ट होगा तो आपको शेड्यूल जो चेंज होगा वो भी मैं अभी शाम को जो लाइव क्लासेस होगी ना उसमें डाल दूंगा। Thank you so much, bye bye, thank you.